अब क्या यार रहे सालों बाद वैलेंटाइन डे संडे पर आया था लेकिन बॉस ने सब कुछ कच्रा कर दिया संडे को कोई रिपोर्टिंग करने भेशते हैं और वो भी इतने चिल्लर चीज के लिए सर रोलिंग एक्शन अब देख नहीं रहे मैं रेडियो रहा हूँ चल कैमरा आठा रात की पूरी तैयारी करके रखिती सब गुड़ गोबर कर दिया बॉस ने दुआ करता हूँ उसके वीवी उससे डबल खर्चा करवा है हाँ रेडियो हमारे राज्य के फाइनांस मिनिस्टर श्री नागेंदर राओ जी के एक दावे ने संसनी फेला दी है कि एक गरीब आजमी अपने लिए सिर्फ 38 रुपए में दिन भर का राशन घरीद के भरबेट खा सकता है हम उनके चुनावी शेत्र नेता जी नगर के लोगों से इसी बात को लेकर पूछताच करेंगे तो आये चलते है ऐसी पखवास रिपोर्टिंग के लिए मेरा पूरा संडे बिगार कर दिया बॉस तो सामने से लड़की आ रही है मेरा टकला तो नहीं दिख रहा है नहीं क्यामरा क्यामरा मैं इधर करेंगे यो आस्किंग मैं आंसरिंग जल्दी टाइम नहीं है रेडी आटी जी आपका नेता कहता है कि एक दिन में 38 रुपे में एक आदमी का राशन आ सकता है इस पर आपका क यह जिस नेता ने बोला है पहले वो खुद घर चला के देखे अरे तु इतना आराम से क्यू बोल रहा है थोड़ा चिला के बोलना तभी तो नियूज ही उसको बाटली का भाव नहीं पता है एक देसी दारों की बाटली आती लग पचास रुपे की और चकना था बीस जाएगा ना वैसा बोलूगा मैं समझ रहा ना यह लोग खाक 38 रुपे में राशन खरी देंगे ला 500 अरे खहनी खाएगा तो तरे को कैंसर हो जाएगा मेरा तो लिपस्टिक और नेल पॉलिश का खर्चा ही एक हजार हो जाता है मैं 38 में कैसे घर चला है वो मेरा मैं नोट लेकिन हम भी हार नहीं मानेंगे पूछता है भारत की ऐसा क्यों कर रहे है को फीविशुर तरह कर दो बलो इस और भी है वह भी आपने पेंटे पहनी है अपनी तो अपनी यह पेहनता हूं सारी दुनिया मेरी शकल देखने के लिए टीवी खोलती है चट्डी देखने के लिए नहीं नहीं तो लगा थे नीचे टेबल के फिर पूरी दुनिय को तिख बुखना शुरू कर दिया, इज्जत से बात करने का कोर्स कर क्या पहले, निरंजन जी गुड मॉनिंग, अबे साभू पेपर देख जा, चाचा चाधरी नहीं हो जो याद रहेगा, सौरी सर, पहली न्यूज लेता हूं, हारने के बाद भारत में निराशा डांस, रियालेटी का क्रिमेशन हो गया है, भारतिये टीम ने ना हारने के बाद जिस दिन निराशा डांस शुरू के हमारी रियाल्टी नहीं बचेगी, हिंदुस्तान के लोगों को कॉमा फुलिस्टा पता हो तो इतना पॉपुलेशन नहीं होता, वैसे आज कर लोग उल्टी न्यूस को भी स तुम्हारे टीयार्पी नहीं आती, तुम्हारे चक्कर में माइनस में चला जाओंगा, उपर भी चट्टी पहनवाद हो तुम लोग, गधों को भरती कर लिया है, खुद तो कुछ काम करेंगे नहीं मुझे भी फुट पार्थ में ले आएंगे सर, सर, ब्रेकिंग न्यूस है, अपने फाइनस मिनिस्टर को हाट अटाग आगया है, तपक गया, नहीं सर, तो ठीक है तुझा, टीयार्पी के सारे भुखे भिखारी हो हस्पिटल के सामने कटोरा लेकर जमे हुए होंगे, मैं तो न्यूस पढ़ लो, टेके जे, लोलिंग सर, इस राजी के फाइनस मिनिस्टर, दिल्ली के अपने पाटी के दफ्तर में हाट अटेक आने से गिर पड़े, हाट अटेक आने से ठीक आधा घंटा पहले, उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस की थी, कि भारत में आम आदमी का एक दिन का गुजारा मातर 38 रुपए में हो सकत और प्लाइनिंग कमिशन ने उनकी इस बात का समर्थन किया, इससे नराज उनके ही पार्टी के कारेकरताओं ने अपने दफ्तर में हंगामा कर दिया, और डॉक्टरों का कहना है, इस प्रेशर की वज़े से उन्हें हार्ट अटेक आ गया हाँ ठीके सर फोजाएगा सर अग्या अग्या थैके सर अग्या थैक्या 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 अपके लिए ठीवी लगा दू। मैं देखों ही तो क्या हर जग मेरे भुराइया हो रहे होगी वो देखके तकलीफ होगी तकलीफ होगी रहनी तो बेटा तूंट ठीक है सर सुनो बेटा बाहर मेर पिय बैठा है उससे कहो कि मैंने बुलाया है उकी सर सर बाहर का माहौल क्या चकरवर्ती सर बाहर तो लगता ही नहीं कि कुछ हुआ है जैसे ही आपके हार अटक का पता चला आपकी वो कॉंट्रवर्शिल स्टेट्मेंट कहां गई पता नहीं चला आपके लिए बहुत सिंपती बन गई है सर आपके कारेकरता आपकी सेहत की दुआ मांग रहे है न्यूस चैलंज जो आपके बारे में न्यूस दे रहे उनकी ट्यारपी बढ़ गई है सर अरे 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 सोशल मीडिया पे सिर्फ आपके ही ट्वीट्स है सर यह बिल्कुल सही वक्त है मेरे बेटे को पॉलिक्स में लाने का जाए कि सबस्क्राइब है What happened? Wait… Kchiha Di Kadi Papad मिलता है Yo Vasha I'll call right later Let's roll यह जैसिका का है? वी ब्रोक अप किसा ख़तम? वाइ? I don't feel it, bro. वो वाली फिल नहीं आ रहे थी तो तुझे कैसी लड़की चाहिए जो वो वाली फिल देगी, यह? Bro, यह तुमें नहीं चानता, but I want magic प्यार में जादू होना चाहिए जो जैसिका में नहीं था. इसलिए I broke up. पप्पी में magic नहीं मिला? पॉशा, let's go. उसके पप्पी करने पर कब उतर नहीं निकला, इसलिए magic नहीं था. यह यह American चोंचले. या, या, राइट. ठीक है, हो जाएगा. Good morning, sir. Good morning, Mr. Kartik. अच्छा, मैंने तुम्हें वह construction project की files तयार करने के लिए कहा था. Ready है? हो गए यह, almost 90% done. मैं सर्फ दो ही numbers को मानता हूँ. 0 और 100. जी. काम पूरा हो गया तो 100, नहीं हुआ तो 0. तो मुझे beach का number मत बताओ, समझे? काम खत्म करके लाओ. दो घंटे में file मेरी टेबल पर होनी चाहिए. यहां पर बनेगा highway. यह है एक five star resort और यहां एक golf course होगा. I liked it. Thank you. Thank you. Sir, अभी भहिया के bill है, sir. एक महीने में 20,000 dollars? क्या वो पैसे के कीमत भूल चुका है, मूर्ती? 25 साल पहले मैं यहां एक सपना लेकर आया था कि मैं कुछ करूँगा और उस सपने को पूरा करने के लिए एक-एक पैसा बचाकर यहां तक पहुंचाऊँ. और वो सब बरबाद कर रहा है. समझ नहीं आ रहा, क्या करूँ? सर, अगर हर महीने इतना ही बिल आता रहना तो आपको बोरिया विस्तर बांद कर इंडियाना जाना पड़े है. फूल लगाओ, जरा पूछो कहां है वो? बांद कर दो Hey mom, good morning, what's in breakfast? मॉम, मॉम आपके लिए लिए लेकिन घर मेरे साथ तुम्हें हिंदी में बात करनी होगी पूजी माता श्री बहुत भूग लगी है क्रिपया भोजन दीजिए यह तास गुड देखा कितना अच्छा बोल लेते हो तुम अपने कजिन बाशा से हिंदी क्यों नहीं सीखते बाशा और हिंदी? और क्या? तुम उसकी हिंदी की तारेफ कर रही हो जो अपना नाम शन्वुगम ठीक से नहीं बोल पाता है, इसलिए खुद को बाशा बुलाता है, वो इसे हिंदी सिखाएगा हिंदी तो आते नहीं टूटी फूट इंगलिश जाड़ता रहता है नाश्ता करने से पहले ये पी लो वाट्स दिस? रात को दारू पी थी ना, तो उससे लिवर सड़ गया होगा उस पर ये मलहम का काम करेगा एक काम क्यों नहीं करती, हल्दी दूद महीं एक पैग मिला दो तुम्हें बेस्ट मदर कावाड मिलेगा क्या आप भी, ये इस उम्मर में पाटी नहीं करेगा, तो कब करेगा जैसे ही जिम्मेदारी आएगी, तो अपने आप समझाएगा बच्चों के साथ उनका दोस्त बन कर रहो हिटलर वाला जमाना गया अच्छा क्यों बिटा, तेरा उस फिरंगी लड़की से ब्रेक अप हो गया क्या वाट, किसने बताया, तुम्हारे एजिंट बाशन है ना जिसने भी बताया हो, तुम्हारा ब्रेक अप हो गया, मुझे इसी में खुशी है मॉम, आई ब्रोक अप, मेरे ब्रेक अप से आप इतनी खुश क्यों हो रही है मैं खुश क्यों नहूं, मैंने कहा था न, कि फिरंगी लड़कें तुम्हारे टाइप की नहीं है चिंता मत कर, अब तु देख ताजा, मैं तेरे लिए इंडिया से एक सुन्दर घरेलू लड़की खुद लेकर आऊंगी मॉम, आपके पास ये हिंदी, इंडियन लड़की, कल्चिर, इसके लब और कोई चॉपिक नहीं है मेरे पास है, सुनोगे, तुम्हारे अनाप्शन आप खर्चों के बारे में है बीस हजार डॉलर्स, जो इंडियन रुपीज में लगभग पंद्रह लाख रुपए होते है इतने में 14 लोगों का परिवार 5 साल तक खापी सकता है पर ये तुम्हारा एक महीने का खर्च है, जानते हो कितनी मेहनत लगती ही पैसा कमाने में तुम्हे इस तरह डाट कर मुझे खुशी नहीं मिल रही बढ़ा पर तुम्हें जिंदगे और पैसे की कीमत समझनी चाहिए अभी सिर्फ मेरी जायदाद नहीं, केरेक्टर भी शेयर करो, आगे यही बोलने वाले थे खर्चा किया तो क्या हुआ डाट आपके डाट एक छोड़े से क्लर्क थे, इसलिए आपको मैनत करनी पड़ी, पैसे कमाने पड़े बच मी, माई दैड इस बिलियोनेर दैड, आप इसना पैसा कमाते क्यों है, ताकि मैं जी सकूँ हापी, कमफुटेबल और लविश लाफ, तो इसमें प्रोब्लम क्या है आप मुझे समझ में आया, कि आप मुझे समझ में आया, कि आप मुझे इसना खुसा क्यों है, जैसे मैं जिंदिगे एंजोए कर रहा हूं, वैसे आप कभी भी नहीं कर पाए, तास वाइ यू आप इस जिलिस, अबने बेटे के लिए खुश होई है, और सबसे जरूरी बात थैंक यू फो एवरिथिंग, लवी दाद, अवी, तुम कुछ दिनों में मेल्बन जाने बाले हो, कुछ वक्त हमारे साथ बिताओ, एक्जाक्ली, मेरा फ्रेंज भी मुझे से यही कह रहे थे, बाय दाद, अवी, हे ब्रो, यू मैन, यह, यह, अवी, संभल कर रहना, जब अवी के साथ, तो डरने के क्या बात, कैसा बोला मैं? गुद्धू, तुम सही संभल कर रहने के लिए कहा है, समझे? मेरी इजद का करेले का सबजी बनाती है, हलो, हे अवी, जैसे का कजादू ने चला, अब इसका क्या चलाएगा? ब्रो, तेरा दिल पहले से पेट्रोल पंप है, यह लड़के उसमें घासलेट छीड़क के आग लगा रही है, ओ ब्रो, आग बुझाने के लिए सीडी बंबा मंगवाना पड़ेगा, हे लुक, हे डांसिंग, विजैनी, हे यू, लोचो, हे दूड़, बग औफ, अ अट, प마ए औध, अ चोठ झासले, ऑट।ियाऑई बट सेयल है, बखने repent अ लादिये, बखने लिएगाउ सद्याओ सभया फिर मिल लेंगे मुझे युएसाइ पचीज साल हो गए but I do not see any police station in this erstmal Hey, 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 come on. You one way save me How dare you to watch my girlfriend brighten Gayatri Come on you coward, come out We are here in now Come on Hey Abi, Abi Please go home Leave me Onside, na I will kill him I will kill him Hurry up, come on Let's go, drive faster सुनिये, तुम्हें किसी की बुरी नसर न लगे, तुम पर किसी का बुरा साहना पड़े जब ये कदू कड़ेगा सब में कैसे बढ़ेगा, मैं काट होगा, ले और इसे फेंग दे, अब जाओ और ये, आपको सर ने शाम को मिलने के लिए बुलाया है, तुमने ही कान भरे होंगे, मैंने कुछ नहीं किया सर, कर राउट हे डाद, आपने मुझे बुलाया था? हाँ अवी, कुछ ज़रूरी बात करनी है अवी, अब तुम बड़े हो गया हो, हम 2400 गंटे अब तुम्हारी चिंता में नहीं बैठे रह सकते कल रात जो हुआ वो फिर हो सकता है बचाद, गलती उनकी थी, मैं तुम वैसे भी अगले महिने Melbourne University जा रहे हो, तो यहाँ एक महिना खाली बैठने का कोई मतलब नहीं है तुम और बाशाय एक महिने के लिए इंडिया चले जाओ, वहाँ खूब आश करो, मजए करो, और वही से सिधा Melbourne निकल जाना तब तक ये मैटर ठंडा पड़ जाएगा पर डाड, इंडिया है क्यों? इंडिया में रखा ही क्या है, पॉपिलेशन और पॉलिशन के अलावा, बैड आडिया डाड, बैड आडिया शट अप अभी, मत भूलो कि तुम्हारे मॉम डाड भी इंडिया से है इंसान कितना भी बड़ा हो जाए, उसे अपनी जड़ों को कभी नहीं छोड़ना चाहिए पदा नहीं डाड को क्या हो गया, जिद कर रें के इंडिया चाहओ, हूल गोदेर, जिसको बर्गर्स और पैटीज कहाने की आदद है, वह वड़ा पॉर भजिया कैसे खाएगा, कभी नहीं, नेवर ब्रो, मैं तो खालूँगा, उनको जाना है तो वह खोँछ चले जाएए तो त्थेंकियो ब्रो, एक बार तो नो, क्या है इसमे दो मैनेस है, मैने तुछे भुला थाथ नियूच पुल दाले गोड़का तुने, मैने तुछे भुल थे भुल तो नियूच पला को साथ गी डालने अब तो क्या करर रहे एफ नहीं यह उटेश पुरेद को प्रुछ महा हार गिया, महा हार गिया, चिलरे वो भी लेली, यह ले, जैसे हर इंसान में जनम से टालेंट होता है, वैसे ही हर कंट्री की एक खासियत होती है, मैंनी मानता, मानना पड़ेगा, लंडन की पगार, अमेरिका का घर, इटली का पास्ता और इंडियन ब्यूटी, यह मिल जाय थंडी होती है, यह गर्मी होती है, दो ही मौसम है, इंडिया की बात अलगे, बजजड मौसम बसन बाहर, जौथा मौसम प्यार का, प्यार का मौसम कैसे खिलता है, दिखाता हूं, हाहा, हाहा, यह यह तो फिल्म अक्रिस काजल है, सब काजल की बेहन ही है, सिस्टर, यह, हर इतनी ही क्यूट होगी? क्यूट ना होई तो डबल पैसे वापस, ट्रस्ट में. ठीक, अगर मैं जुट बोला तो गंजा हो जाँगी. ठीक है तू गंजा हो जाँगी. ठीक है तू गंजा हो जाँगी. पक्का. पक्का. Okay, let's go to India. मैं तो आपके heart attack की news सुनके घबरा गया था. पर आपके दिमाग की दाद देनी पड़ेगी. आपने भार गव सर को सही टाइम पे पॉलिटिक्स में उता रहा है. भारो भाया जिल्दाबाद! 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 अब भी उस पात पर कायम है कि 38 रुपे में एक आदमी अपने दिन का खर्चा निकाल सकता है? डैड ने कहा था कि अगर कोई चाहे तो अडजस्ट करके 38 रुपे में जी सकता है. यह इन्होंने आम आदमी को नीचा दिखाने के लिए नहीं कहा. जो बात इन्होंने एक्जामपल के तौर पर कही. उस बात से आप लोग अपनी TRP मत बढ़ाईए. जनता जानती है कि पिछले 30 सालों में मेरे डाइड ने उनके लिए क्या-क्या किया है? विपक्ष का कहना है कि आप विदेश में रहे कर बिजनेस करते हैं, यहां की पॉलिटिक्स को क्या समझेंगे? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. मैं पॉलिटिक्स नहीं समझता. मैं सिर्फ उस जनता की सेवा करने आया हूँ जिसने हमें इतना प्यार दिया. यहां जुक्रिए. शुक्रिए. नमस्ते, सिर्फ. व्याओ व्याओ बाई नागेंद्र, तुम तो आजकल टी वी पर और अख़वारों मेरी याद कैसे आगई? सिर्फ प्लैनिंग कमिशन का ही प्रॉब्लम नहीं है बल्कि तुम्हारी केमिकल फैक्टरी का इशु भी नेता जी नगर में लोगों के बीच विरोत का एक एहम मुद्दा बनता जा रहा है बताओ हम उसका क्या करें पिछले एलेक्षिन में हमने 30 करोड़ पार्टी फंड दिया था इस बार 50 करोड मांग रहे है पार्टी फंड देने में हमें अतराज नहीं है मगर हमारी फैक्टरीज को चलने दो बच्पन में देखा था इसे अब तक ये बड़ा नहीं हुआ ये मेरे दुबई में पावर प्रोजेक्ट देख रहा है अब मेरी उमर हो चली है चाहता हम ये राजनीती में आ जाए हम लोगों ने राजनीती में जो मुसीवत जहली है तुम क्या चाहते हो बच्चे भी जहलें मगर राजनीती तो मेरे खून में ही है मैं पूरी तैयारी करके आया हूँ अब देखते जाए इस बार का एलक्षिन रिकॉर्ड मिजॉरटी से जीतुंगा अरेवा, अभी तो टिकेट दिया नहीं और तुम रिकॉर्ड और बहुमत की बात कर रहा हूँ ऐसा लगता है ये तो सीधा मंत्री बनना जाता है बिल्कुल सर आपके मूमें घेशक कर मेरी भी यही इच्छा की मंत्री बने फाइनस्मिनिस्ट्री जो इतने सारों से मैं समालत पहले ही बहुत से लोग मेरे पीछे पड़ए हैं मुझ पर प्रेशर डाल रहे हैं सर आप तो मेरे लिए पिता तुल्य है अगर आप कुछ कर सकें तो ठीक है पहले अपने बेटे को बोलो लोगों के बीच जा अपनी पहचान बनाए हुआ हो जागा सर एक्सपिरियंस नही लेकिन लोगों के बीच अगर पहचान होगी तो मैं कुछ कर सकता हूँ बहुत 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 धन्यवाद सर जो का है वो करो जी सर हो जाएगा चलता हूँ नमस्ति सर सुनोग भार गव एक मिनिट यहां हो पॉपुलरिटी जो है नहीं तुम्हे अपने चंचों को अगल ब पहन कर पॉपलिक में जा कर काओगे यह कर देंगे वो कर देंगे तो पॉपलिक भरोसा नहीं करेगी तो मैं आम आदमी की तरहा जनता के साथ उटना बैठना पड़ेगा तभी उनका बारोसा जीत पाओगे समझे है ब्रो बैठ बैठ के कमा रकड़ गई मेरी तो टूटे गई अचारक दिंड़ आवजाई पहला सेंपल तो बागी कैसी होंगी है चलो हम ला करते है अचारक नमस्ता सर रागी ड्रैवर सामान लेगा रागी तो लेट होगा उप उप किदर गया यह शकल से हम लोग पाइरेटेड अर लगतें क्या तोम दो नहीं आवी और बाशाओ यह यह मेरे पीछे आई है हम इलो आटिच इथे देख रागी डररा वाता हाht व्हाँ था डॉलर्पलर हमरा एक डॉलर इढर का 70 रूपीस मतलँ हम सत्तर गुना जादंग इला जुट सकते है अरे सु चार बंगडी ले आया यह ब्रदर चार नही एक वठ द्स knife मैं इस खटाना में जाऊँगा, यह मुर्ती को मैं छोड़ूगा ने, आभी इसको कॉल करके बताता हूँ ना, ब्रो, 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 वैसे भी कमर तूट गई है, इसमें थोड़ा मसाज हो जाएगा, कमार ए डूड, गाड़ी चलेगी कि धक्का मानना पड़ेगा, वयो, यो, यो, ब्रो, वाव, नाइस रूट्स, इंडिया कितना बदल गया है, पहले मेलाधा भी और गंदा हो गया, पतानी कब सुद्रेगा, वाव, ब्लु कलो, आ लव, ब्लु कलो, ब्लु कलो, ब्लु कलो, बंद करो, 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 बंद एक रस्ते में क्यूँ ऐसे गंदा थोबड़ा बना कर नाग बन मत करो बेहोश होगे तो यही गुबर सुंखाना पड़े अब जल्दी चलो यहां से वरना तुम पर कोई टटी ना कर दे लगता है हम चीडिया घर में आगे वह टॉप फ्लोर पे तुमारा कम रहे है यह क्या है डूड डाट मुझे ऐसी जगह पर कैसे रुका सकते हैं मैं अभी डाट को कॉल करता हूँ यह यह ज़िए पिक अपक अप डाट पोर ने उठारे मुर्ती को फोन करके उसको गाली दे एक दम शुद हिंदी में गाली हाँ सर कही है शर्गयभण तो यह कैसा भद्ध्दा मज़ा के मूर्थी आपे ण्यामें तुम्हे लगता हम चोपने में रहेंगे मैं तुम्हे टुटे के टुडे नौकरी से निकलवाके रहूंगा सर्व, मुझिछसे गल्धी से मिस्टिक को तुम्हें स्टेक को साही करो अभी करता हूं सर, ठीके सर, रखता हूं फूट आंसर, अम यहां नहीं रहेंगे रहना नहीं रहना तुम्हारी मर्जी यह लो भंगले की चाबी, एश करो यह तुम्हें चाबी चिपका गया? किसमत पे ताहरा लगा कि अहां अहां ब्रो, फाइव स्टर होटेल ओकी गुगल, विद्वाद में सबस्य अच्छा होटेल कॉन सा है है सर, है तुम्हारा नाम क्या है? रतनमाला सर, रतन जैसिन मोय और फूलो की माला कितरा, रतन लडगा है क्यार, है yes sir है, सयर मत इसा हो, मुझे अपना ही समझा okay sir तुम रेधी कह हुँ लड़ी का फूल, sir लड़की का क्या लड़की का नहीं लड़की का नहीं sir इस होटिल को पांच तारे लगया है, यू निद टू बुक इन एडवांस, गाउं से आयो ना इसले पता नहीं होगा, हेलो, do you know हम लो कौन है, हम चिंच पोकली से थोड़ी, कोई प्रॉब्लम है सर, हम लोग अमेरिका से टूर पर रहें, हमें एक स्वीट रूम चाहिए, और कोई बात नहीं सर, मैं बेल बॉइग भीजता हूँ, आप जाएगे, कम लाकर, सर, अध्र हिल, डाड का फोन लगी नहीं रहा है, उन्हें वोइस मेसिज भीजता हूँ, डाड, आपके पियो को फॉरर निकाल दीजे, जानते उसने कैसा कमरा दिलवाय था, बार डूंट वर मेसेज मिलते ही प्लीज कॉल कीचिएगा, लव यू डाड, बाशा, या डूड, तूने कहा था है, क्यूट लड़किया मिलेंगी, कहां पर हैं, यह किसको पुछूँ, एजेंसी को पता होगा, एजेंट, यह एजेंट, यह कुछ पूछ रहे हैं, कम कुछ रहे हैं, कम चलपरिया कहा है, सर, किसी भी होटल में रात को दो बजे टू पीस में लड़कियां स्विमिंग करने नहीं उतरती, यह बोला तु भारे होटल में होता, अच्छ चोड़ो, सर, अगर हमें लड़कियों का, मैं कोई वैसा आदमी नहीं हूँ, मेरे पास बिल्कुल भी मैं पूछने वाला था कि खुबसरोत लड़कियां देखने को का पर मिलेंगे, अच्छा, आपको अच्छी लड़कियां मौल में मिलेंगे, मौल में, अच्छी होगी ना, बहुत अच्छी, नमस्ते सर, जाइए, यह, मसाज वाला था क्या, चेक करो, आपके पास को हत्यार अरे, चेक कर रहा है की मौके का फाइदा उठा रहा है, डूड, पिछे वाले को चेक कर तुने का था, हिरोइन जैसी लड़का मिलेंगे, कापर है क्यूट गर्स, मौझे एक भी नहीं देख रही है, सब अपनी भागदौर में लगी है, कोई भी टाइम पास करने है, यार से देख रहा है, सारी कि यार से एख खख जाए पास करने है नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर भेल, गज्जा पंदूर करने के लिए ये है नीम की पती का तेल, चम्बू चिमन किदर से आ गया, किदर गई वह रही, मिल गए डूड, रुग, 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 कौन सवाला ये सही है, ध्यान से सुन, नमबर वन, उसकी तारीफ कर, मतलब जुल्फों की तारीफ, दूसरा, अपनी आखे ओपर रखो, मतलब आखों में आखे डाल के देखो, तीसरा, जोग मार के हसाओ, फिर भी नहां से तो गुदगुदी करो, यही सब लिखा है तो त है, मैं अब भी दांस देखा, बिल्कुछ शकीरा लग रहे थी, I loved it, thank you, मेरा भी करा दो ना, मतलब वसंगम, वेट लॉस, यही प्रोड़क्ट चनल, यह सर, यह एक फ्री सेंपल है, और यूस कैसे करना इसमें लिखा है, इसमें लिखा है, ओके, लेकिन अगर कोई सवाल पूछना हो तो, कहना गया तो नंबर? यह शूर, इस जीरो फोर जीरो, हाँ, जीरो फोर जीरो, फोर टू, जीरो टू, जीरो टू, फोर टू, फोर टू, अगर आप नए कस्टमर है, तो एक नंबर दबाईए, प्रोड़क की जानकारी चाहत तो यही नंबर डायल करना होगा, मुझे तुम्हारा नंबर चाहिए, पर वाट? बस ऐसे ही, चैटिंग करेंगे, मुझे लगता है अंजान लड़कियों से उनका परसनल नंबर लेना आपका एक अजीब सा शौक है, पर सौरी सर, मुझे अंजान लोगों को अपना परसनल नंबर देने का कोई शौक नहीं है, तुम्हारा हाथ थोड़ी मांग रहा हूँ, सिफ नंबर ही तुमांग रहा हूँ, सिफ नंबर ही तुमांग रहा हूँ, सर, नंबर नहीं दिया है क्योंकि नहीं देना है, प्लीज लीव, प्लीज लीव, प्लीज लीव, प्लीज लीव अधानी में इंडिया में क्यों आया पहले ही बुला था तुझे ये इंडिया है ठुस्की हो गई ना हिंदुस्तान तो सारे जहां से अच्छा है पर यहां की लड़किया ने डायलूग मरते है उस देसी करल को लगता उसने मुझे रिजेक किया मैं उसको रिजेक करता हूँ रिजेक? मेरे बाप का क्या जाता है एक बात बोलता हूँ क्रो यह मौल वाल की लड़किया ताइम वेस्ट करने वाली है अगर असलिए मस्ती करनी है ना तो गवा जाएंगे मेरा बढ़नाएंगे गवा वे यू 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 बाश्या काईये सर मैं आपके लिए कर सकता हूँ हमें गवा जाना है वो तो फूपसूरा जगह है वो तो देख कर ही बताएंगे गलती होगई आपको कॉन सी कार चाहिए कार फरारी नहीं नहीं भाई पॉर्ष बेटर नो ब्रो फरारी फास्टर यह इंडिया पॉर्ष पॉर्ष बेटर फरारी आप लोग भेहस मत कीजिए मेरे पास दोनों कार नहीं है नहीं है तो फिर कॉनसी है रेंजरोवर है सर क्या लगी यह ओ रेंजरोवर बड़ी गाड़ी है पीशे जगा भी जादा होती है आँ संदा ओके रेंजरोवर दे दो आपको कुछ एडवांस देना पड़ेगा सर फुल पेमेंट कर दो तो कोई प्रब्लम बिल्कुल नहीं सर सर यह काट काम नहीं कर रहा ओके यह लो देखो, ठ्राय करो यह भी काम नहीं कर रहा है My TC bank, unlimited money मुझे लग थे बैंक में कुछ प्रब्लम है तुम कार रेडी रखो, हमें एक गंटे में आते हैं सर चावी सर यह हमारी कंपनी का रूल है बैंक का आप भी नहीं चल रहा है ड्रायवर जी आपके गाड़ी में सीट बैट क्यो नहीं है तुमरा पतलून धीला हो गया हाका बाइद वे ड्रायवर डूड मैं नाडा पहनता हूँ और दूसरी बात पतलून तो क्या हट्टी अभी धीली हो जाएंगी बाइद यह नाड़ी है इनका एकाउंट अमारे बैंक में या अपसे बात करना चाहते है वेल्कम सर अंदर है अंदर हां हलो सर अंदर मैंनेजर हाई मैं मैंनेजर नाड़ा हाई अब बताई क्या मदद कर राव हम अमेरिका से हैं हॉलिड़े पर मेरा कार्ड वर्क नहीं कर रहा है अब कार्ड दीची यह मैं चेक्ट तीचीए साथ में विसिटिंग कार्ड भीलो यह लो थांक्यू कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है मैं दूर कर दीती हूं कर दो ना बैंक ने एनरा इसके लिए एक नई स्कीम शिरू किये आप खाता खुलवाएंगे जो खुलवाने खुलवादो विकास जूस लेकर आओ बरो इसको भी साथ में गोवा ले चलते हैं आम एंगेज़्ट आइड़न माइंड विद्या प्रिसत कौन है? मेरे डाड है मेरे डाड का अकाउंट है इस अकाउंट से सारे पैसे एक साथ निकाल लिये गये है विद्या अकाउंट का बैलेंस है जीरो जीरो यहां का इंटरनेट खराब है मैं आइपेड में चेक करता हूं जाओ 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 यह रिये इसमें तो अ जाते वक्त खाता जरूर खुल वाली चीगा थैंक्स पर विजिटिंग अस थैंक्यू यह बैंक बन कर दो इस बैंक में पैसा ही नहीं है ब्रो काका कहीं अमेरिकन कर्जे की नईया में तो नहीं डूब गए डाद और कर्सा खभी नहीं ओके एक सेट डाड का ही फोन है डाड अकाउंट पर पैसे क्यू नहीं है मैंने निकाल लिये सोचा आप इतने पैसों की जरूवत नहीं है मजाग छोड़िये डाड प्लीज जल्दी पैसा भेजिए भेजता हूं मेरे बिटे पांच हजार भेजता हूं ठीक है सिर्फ फाइटाफजन डॉलर्स इससे तो सिर्फ होटल का बिल भर पाऊंगा और बेजिए मैंने पांच हजार डॉलर्स नहीं कहा मेरे बच्चे पांच हजार रुपे कहा है डाड आपका एक लोटा बच्चा हूं मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं मैं जानता हूं मैं क्या कर रहा हूं अभी वो इंडिया है अमेरिका नहीं वहां रहना, खाना, पीना, सब कुछ बहुत सस्ता है तुम्हें घर का रेंट देने की जरुवत नहीं है इसलिए एक महीने के राशन पानी के लिए तो मैं पांच हजार रुपे भेज रहा हूँ, एक महीने के लिए, अच्छा समझा, ये मुझे सुधार ने का आपका कोई स्टडियल प्लान है, मौके पर चौका मारा आपने, हाँ, आप मुझे पैसे नहीं देंगे, तो मैं अमेरिका वापस नहीं आ सकता, दो दिन के अंदर दो दिन के अंदर, देख लेना, क्या हो अब ब्रो, दिवाला निकल किया, अभी तक तो समझा नहीं, ये इंडिया के ट्रेप पुरा स्कैम है, जानभूच कर ये किया है, उन्होंनों नहीं पूरा अकाउंट खाली कर दिया, तिरिक चूच लडचों के चक्रम, तो तो गिय जावरा, अवरा पूरी तरा लग गई खाल, ये घरिये खाल, ये तो इंड सचा, ये जल सुलो priority, तथरे साह, आपका पूर्टन फॉलो, छ। है शीटार पता है मैं बहुत मुष्टब कर पैसे चाहिए कुछ पैसे बेच दो कुछ पैसे बेच़ और वाय काँ अगा । सुषफ। तो तो अवाय डिर तो कॉल में अगान सिर्फ 5,000 डॉलार उधार चाहिए मैंने उधार देना बंद कर दिया है जा बेचांडू बेटा अभी मॉम कैसे हो तुम हेलो मैं उससे नाराज होकर ये सब नहीं कर रहा गायतरी पैसों की कमी होने पैसों की कीमत समझ में आती है अगर आज तुमने उसकी मदद की तो वो कभी नहीं सुधरेगा इस पर सोचना मूर्ती कहिए न भाया तुम्हें प्रमोशन लेने का गोल्डन चांस दे रहा हूँ यही न कि आपको वापस आने के लिए पैसे भेजू मैं आपके डाड से मुझे प्रमोशन मिल चुका है आपकी मतद न करने के लिए तुम्हें दूड शैत्री मॉम हेल्प कर दे कॉल कर दे हाँ मॉम हाँ मॉम हाँ हाँ हे जॉज दिस इस यॉर या कौन बोल रहा है चौथी पत्नी का पांचवा बेटा बोल रहा हूं धीले मम्मी को फोन देना यार तुम्हारी मॉम यह नहीं है क्यों किटी पाटी में गई ये शीड़े बोस्ट में तेरे को भी छोड़ दिया अरे कब छोड़ा यार तीन दिन हो गए तीन दिन पहले मा कसम मंडे को तो शादी होई थी संडे को तलाग दे दिया तू भी पांचवी शादी कर ले अच्छा मेरे ग्यारवे पपा का फोन नमबर है गया यो इडियाट यह पूछने के तुम्हारे हिमत कैसे होई मेरी मा कब रुकेगी मैं नीचे जाता हूँ तो यहीं से बैग नीचे भेग दाए मैं कुछ मदद करूँ मा कसम यह काचे की प्लास्टिक अच्छा है महेंगा है खर्चा की है हाई कमला नो नो लिफ्ट लिफ्ट इतनी राद को क्या कर रहे थे कैच कैच की प्रैक्टिस कर रहे थे अगर मैं आता नहीं तो साथ में भागने की भी प्रैक्टिस हो जाती रात में कौन भागेगा आप किसी बात कर रहे हो कमला कमला नहीं कमला कर मैनेजर कमला कर भिल दो लाग का हुआ है पैसे निकालो दो लाग इतने पैसे तो नहीं है, दो दिन का टाइम मिल जाता तो, बासकर, पुलिस को फोन लगाओ, रुखो, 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 एक मिलट, पुलिस को बुलाने की कोई जरुवत नहीं है, प्लीज रुखिए, एक मिलटा, यह हमारे महेंगे गैजटेट्स है, पैसे के बदलेने ले लिए, मैं इस फाइस्टार होटेल का मैनेजर हूँ, कोई सडख भंगारवाला नहीं, जो इससे खरीद लूँ, तो आप ही बताईए क्या करें, करना क्या है, तुम्हारा अमेरिकन पास्पोर्ट है न, यहां रग दो, पैसे दे दो और यहां से ले जाना, पास्पोर्ट, बास्पोर्ट, सर, पास्पोर्ट, सर, पास्पोर्ट, सर, पास्पोर्ट, सर, पास्पोर्ट, सर, पास्पोर्ट, क्या बलता है देदू पासपोर्ट बच यह एंगे यह लिए यह लिए लिए लेकिन चाबी नहीं मिल रही है यह दोस दिन मैंने चाबी फेकी क्यों किसमत भी फेक दी व्रू मैंने सुनाये यह के लोग ऐसे हर याली में हलके होते हैं यह लोग अची नहीं तूछी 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 अप लोग यही डूंझ रहो ना यह कुल मोद है जयो यह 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 शक्र के साथ देवे पेले दूरुपे देवे बच्ची रिशवत मांग रही है, दूरुपीस यहलो बिटा 20 रुपीस दुरुपे दूरुपे यहलो आप खोश चॉपी दो कहा है, हुआ वेर गूट गुळ गुळ आप उनके लाके में कौन आया तुझी कहला है सब सो गए होंगे और तुम बच्चा चुरा कर ले जाएगा हाँ अधर जो भी आता है ना उससे आप उनकी दोस्ती हो जाती है अप उनकी तारीफ जुगारू मलेश वैसे तुम आप उनको बोलने का आप उन सब सब सर्टा देगा तुई इस चोटी उंगली को देख रहा है ना इसने बहुत बड़े-बड़े काम कि है अब तुम कली की बाते लो किरायदार किरायन नहीं दे रहा था तो क्या कि आप उन आप उन उसको रख के ठोका जाबी टूती गई हैं हाला रहा नो शटिंग ओनली ओपनिंग ए पिछवट बल्वान भायजान की चाय हाँ चलो गुड़नाइट अगर कमरा ऐसा तो वो कैसा अग् अच्छ। ब्रो ब्रो टॉयलेट में टॉयलेट सीट गायब है और नहाने के लिए लोटा है क्या बात कर रहा भाई यह सब कुछ है वो देख हमारा एर कंडिशनर और अधर देख वो है हमारा माइक्रोवेब सद्मा है रेफ्रिचुरेटर शॉक लगा हर यह हमारा होम थेयर सिस्टम स्ट्रीमिंग के साथ ममी मरीगिया है यह ब्लुटुट्ट स्पीकर दूड और यह तक सॉफ्ट मैट्रस वाव डैड वाव अच्छी जगा है और आप तो इससे भी अच्छी निकले है लगता है भाई जादुगरपाशा का कमाल गरीब पीये एक बार अमीर पीये बार बार लो पीकर देखो उसके साथ चटा केदार आम का अचार खाओ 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 प्यों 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 बहुत बढ़ी है कैसा लगा है इतना भी बुरा नहीं है नहीं चार्ट के खाओ पूरा सिस्टा में हिल गया एक और है बढ़ो तेक है रिफिल रिफिल मेरा भी खतम कर दिया तांग क्यों रहा हम दूनों दोस्ते हैं हां पक्के वाले दोस्ते हैं तुम लोगों को यह कुछ भी चाहिए उना तो अपनको फन लगाओ देशी विदेशी दारू जो चाहिए वो पास्पोर्ट आधार काड़ पैन काड़ वेडिंग काड़ मेमरी काड़ सब का जुगाड करेगा ये मलेश जो गाड़ू मलेश क्या हुआ राजगदी हलका हो गया ये क्या है चुटताने ये निचे जांगे नहुंग्या अरे यार नहीं तो ये रहे बेनलो मैई ये तो एड़ ये देन तो डयाँ धुटतान प्यां गान ब्रूतान ये विए वोज्फ उ पारी उपारी तारफ क्रिर Hm. ание जवे जā ऑलज के जया अब आसे, जा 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 ज्या जवे जवें अपर्से नह व् ञॉवें जब हैं अरे, हमस्क वोंसे अरे, यह मिरे बेर अचा लगे गा ना अरे, पूच्छ थी होड़के यह उड़के लिगा। वह वाला बजेट में अरे, अचा लगेवाधी यह उड़के दो, आम मुझे दो, दो इक्स't, चटे वापिश करो जल्दी, जल्दी हटो यार जर्में सिगनल ने मिल रहा है यार इधर वाइफाय है यार हाँ बूच बाइसाब वाइफी है क्या नाँ अँडर है यह एक गंटे कर लिए अम दोनों कच यह अम आट रीतनी मजाण एक गंता योच ज़ो में संब यहतना भड़ा है फ्र्रेमैं ने ने में दोया है आघी तो मेरी घृब़ी को खना चाया है इधिया हुर दोह बालख Łझक्त रॉर ला श्यज्वunity मिलो पीछया झांक्यू गा bidding यह जोग हंडय की बाठ हुई दिया буट। चार सैशे देना, थैंक्यू चुटा दो मिझा स्किन एलर्जी है इसने मेरी आखों में कांटे हुटते है इसका क्या अरे नहीं एक बोतल तो एक नमबर सर ठीक है, पैठिए थैंक्यू सर क्या बात है एसी भी, तुम कहा रहे थे आखेले में बात करना चाहते हो कुपराव मत बोलो उस केमिकल फैक्टरी की समस्या का अगर आप कोई हल निका लेते तो बहुत बेतर होता इसकी वज़े से लोग आंदोलन पर उतर आएं साथ में भूख अर्ताल भी कर रहे हैं इलेक्शन का टाइम है सर इस विरोध और भूख अर्ताल का असर जुनाओं पर पढ़ सकता है केमिकल फैक्टरी से उनको अपनी जान का खतरा लग रहा है तो क्या भूख अर्ताल से जान नहीं जाएगी बलकि उससे तो और जल्दी मरेंगे अकल नाम की चीज नहीं लोगों में कुछ और है तो बताओ एसीपी काम नहीं है अभी मुझे ध्यान दिना है कि एलेक्षिन के लिए पैसा कहा से आएगा मेरे बस तुमारे इस धरने पर ध्यान देने का टाइम नहीं है जी और कोई बात है एसीपी मैं बस यही कहने आया था अब चलता हूं जर एसीपी पता लगा सकते हो तो पता लगाओ एक वोट के कितने पैसे लगेंगे मेरे काम असान हो जाएगा अरे यार मेरे पैर लिफ्ट लिफ्ट रुग्या अरे वाब भला आदमी है थेंक्यू थेंक्यू रुकना रुकना पैसो का घमन दिखा रहा है क्या हमें हिस्त्री मत भूल तू भी ऐसा ही था ब्रू अरे अरे टांग है के टुटी तू ठीक है ना भाई चल पाएगा ना लंगणा तो नहीं हुआएगा अरे बेचारे के टांग तूड़ गई अब ये जवान लड़का जीते जी मर जाएगा मैंने उस दिंदुम से नमर मांगा उसका बदला निकाल दियो कोई बात नहीं है प्रेक लगा रही थी लगाई नहीं प्रेक नहीं लगा तो इसको लगा दिया रे रे कितना खूल बह रहा है एम्बूलेंस को बुला पुलिस पुलिस को बुला पुलिस प्लिस आउंऄ पिलिस आउंगी पुलिस को बलाइए बहुत हुआठीड प्र bending में बात पुलिस मिलना चाहिएज पुलिस कोई है पुलिस हम व्हाँ पर छ यह कुछ भी है लिपटा लू तुम्हें क्यों लिप्टा उ हुझा यानि कि कुछ पैसे वैसे मतलब रिश्वा देखकर मुझे खरीदना चाहती हो मैं तुम्हे बिकाओ नजरा आता हूँ क्या मैंने वह सोच कर नहीं का आपके इलाज के लिए भी तो पैसे लगेंगे ना तो मुझे पैसे दोगी मुझे पैसे दोगी कितने पैसे दोगी तीन हजार रुपए मेरे किटनी हाँ बड़ी प्रॉब्लम जाता पैसे ओके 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 चार हजार चलेंगे ना पुझे कुछ दिख नहीं रहा है ने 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 अमेरिकन अटलिके दोड़ी सर मैं पांच हजार दे दूगी मेरे पूरे महिने की पॉकेट में नहीं ठीक है ठीक है देखो पैसों से तुम मेरा दद खरीद नहीं सकती फिर भी हम शरीफ लड़कें इसलिए बात को बढ़ाएंगे नहीं लाओ पैसे दे दो जाओ लाओ ओके थांक्यू मैं भी लाओ वाट्सअ ब्रोव देखा तेसी लरकी को कैसी शेंडी लगाई पाँच हजार पाँच हजार रुपए एक यह जटके में रोज रोज टकरा के काफी कमा सकते टकराने वाली कमपनी खुलते देखा ब्रोव तेसी लोगों को अलो बनाना कितना इसी है इस से पाँच डाइट से पाँच हो गए पूरे दस उसमें से आधा नोट निकालके हम गवा जाके पीते ना और पाटी करतें क्या बोलता है येस महिने का आखरी हफता चल रहा है और हमारे पास बहुत पैसे सुनना ब्रो उस बैंक वाली को बोलना असकी बैचलर पाटी गोव में देदी गोव में खर्चा अब रोना चल दो आखरी चल दो ओवगर अब कितना चल वायगा कितना चल वायगा अज़ाद आध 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 अवी तुम्हें एक बात बतानी थी Dad, पेले मेरी बात सुनिये, आपको कॉल करने तक के पैसे नहीं मेरे पास. Dad, मुझे पैसो की किमत पता चल गई है, लाइफ की किमत पता चल गई है. मैं आपसाप की हर बात मानूँगा, मैं एम्ब्या करूँ गड़ाँ, Dad. मैंने भी यही सोचा है, इसलिए मैंने तुम्हार और बाश्चा का MBA में एड्मिशन करवा दिया है. तो क्या सोचा है, Dad? लंडन यूनिवर्सिटी से करूँ या फिर मेल्बन यूनिवर्सिटी से? मिने ख्याल से LSE में एड्मिशन बहुत ही मुश्किल से मिलती है. अभी, तुम दोनों को MBA के लिए लंडन या मिल्बन जाने की ज़रूत नहीं है. इंडिया में ही रहो. क्या? इंडिया में? देखो अभी, MBA के लिए इंडिया से बढ़कर कोई जगे नहीं है. अगर तुम फिर से US वापस आना चाते हो, तो MBA पूरा करके ही आना होगा. मैंने तुम्हारा एड्मिशन नवभारत ग्रूप अफ इंस्टिचूट में करवा दिया है और सारा इंतजाम कर दिया है. एक बात और सुनो, अटेंडेंस हंड्रिड परसंट होगी, तभी मैं तुम्हें महीने के 5,000 रुपे भेजूगा. दैड, आप खुद को मास्टर माइंड समझ रहे हैं क्या? ये सब करके आप सोचते कि मैं बनल जाऊँगा. मैं राइस पैदा हुआ हूँ, राइस ही में जिया हूँ और राइस ही रहूँगा. मैं इंडिया के किसी कॉलेज में ने जाऊँगा. बाइ. ए, सुनो. खटब, बरबाद, सब खटब. बाच हज़ार रुपे ची ये तो MBA करो, क्या बक्वास है? अरे, वो क्या कर रहा है? इतना महंगा फोन क्यो फेग रहा है? तेरे दिमाग खराब है क्या? तु चुपो और निकलेगा. अरे, ओ बिडू, अपना प्राब्लम बोल के तो देख, आप उनके पास हर प्राब्लम का सॉलूशन है. ये हाथ पड़ेगा तो खुन भी निकलेगा. अरे, क्यो इतना गुसा कर रहा है? तू अपना दर तो बता, अपुन उसका इलाज कर तीन लाग रुपए चाहिए, देखा क्या तू? तीन लाग रुपए? वो किस लिए भाई? अरे, वो सब छोड़ना तू, दे सकता है तो बोल. मैं नहीं दे सकता, लेकिन दिलवा सकता हूँ. कैसे दिल आएगा? तेरे को बोला थाना मैं, अपुन का नेटवर्क चार और फ अपुन यहां से निकलता है, बहुत काम है आप उनको. क्या कर रहे है? क्या यार कितना लेट कर दिया? लैपटॉप को कोई साही भाव नहीं दे रहा था, मुश्किल से बेचा, यह लाँ. चलो, ठीक है? तेरा काला चश्मा मेरा जाने लिता जाए. क्यों चाची, कैसी हो, स दिखाई नहीं दिए? दिखूंगा कैसे, एक साल से तुम्हें दिखाई कहा दे रहा है? वैसे, यह मेरे बचपन के दोस्त हैं, अमेरिका से मिलने आए हैं, वो भी खा सपुन से. नमस्ते दादी. नमस्कार बेटा. तुम लोग यहीं रूखो, आपनों लेके आता है. टायम पासकिर लताओं आड़कम-ड़कम-दूम, जड़क टल लताओं, यह ममी.. बिना देखे कीसे मारा? मुझे ऐसा लगा. चू Χा Lance, कोई इला रा है. मेरा बचल कान्य वह मेरा…. वंडर मुमन की दादी, तुम्हारे तीन लाग, थैंक्यू ब्रदर, मैं तुम्हारे यह ऐसान जिंदगी भार नहीं भूलूँगा, इतनी छोटी सी बात पर इमोशनल हो रहे हो, सिली है नराइज, अब जाओ, जाके मस्त वाली पार्टी करो, ने यह पैसा पार्टी के लिए नहीं है, एक्चली मैं और बाशा मेरे पेरेंट्स को बहुत मिस्क करते हैं, इसलिए हम एक बार जाकर उनसे अमेरिका में मिलना चाहते हैं, चल बाशा, सीध हैं, मगर क्यों, एक लाक में तीन लाक का जुगार तो ऐसे ही वता है, क्या का, ब्रू, हम तो फॉस गए, हमें पुलिस पकड़ लेगी तो, हम तो, अब इसका क्या करेंगे, कुछ भी नहीं कर सकते, तुम लोग सिर्फ इस पैसे से पार्टी कर सकते हो, मुझे नहीं पता यह वापिस करके मेरा पैसा लोटा दे यह नहीं हो सकता, यह खतरनाक धंदा है, जो पैसा अंदर जाता है, बाहर नहीं आता है, अब क्या करें? मुझे पता है, अपना पैसा कैसे निगाए, अब क्या होगा? अब कर अब करांडे, अब कर देखो, भी मेरा पैसा क्या चला गया, अब कर अब पकुडा हुझे अब त्रहा हताख, अब क्यूद अब इधर खुपके गुंडे को पहुकर गेदर आंदे, नहीं ये तो ड्रिपलेक्सल साइज के गुंडे, बाबारे हे演 हुँँँँँँप अच्छुछुछुछुछुछुछुछुछुुछुछुछुुछु पट्रेश्टुछुुछुछुुछुछु नियुकुछुुछु अधर तो कपड़े भी उतार जाएंगा गुंदा। पिछे भी गुंड़ा, बहुत सारी गुंड़ी यह अपना यह कैसा उल्लो बनाया? अरे इस गर में कितने दर्वाजे चलना उदर से, किदर से, इदर से अरे आंटे में जाता बशने आजी मेरा बसा लगता है यही बार जाने का दर्वाजा है अरे अरे लगता है इसके घर में पूरा गाउं बसा है कई मुझे आजे से बचा इस एंसाने आजे सॉरी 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 जान-बच्यीतों लाखो पाए प्रूज अगे का प्लान क्या है? कोई प्लान नहीं है, सिधा कॉलेज चाथ जटेगी नव भारत कॉलेज के लिए कौनसी बस जाएगी? बेजम आम्रा है समझा देगे? बेजम आम्रा है मुह के सुपारे निकाल के बोलिए ना अब अब कबसे कह रहा हूं सामने है जा पकड़ ले यही बस थी तो पहले क्यों भोदा? कबसे वही तो कह रहा हूं मेरा पान भी धुकवा दिया यह यह जाए कि जा चट्ट्या इसमें इसमें जगा का है? इसमें कम से कम एक पैर बेचड़ सकता है अगली वाली कब आया की कोई वरोसाघ़्ी है जगा दो अटव अटव टिकट्या नौ भारत को लेज जाना है दो टिकेट नौ भारत पाद में देता हो ना अरे पीछे कोई बाकी है क्या इसे पैसा लेना याद रखना आगे परिया है मुझे भी परावन ना है मैं आगे जा के आता हूं अब कितने बजे आएगा कब आएगा मुझे कैसे बता हो गा मुझे क्यों पूच रहा बार बार मैंने का ना वो टाइम पर आजाएगा सुभा सुभा फोन करके बेरे दिमाग खा रहे हो तो थूप की बारिश बन कर क्या यार 100-100 ग्राम साइट देना है है थोड़ा साइड हट लेफ साइड है राइट साइड है थेख बाशा यह तो वही लड़की है आज इससे छोड़ू गा नहीं मेरे पैसे खा के तुम आराम से घूंग रही हो मुझे पैसे चाहिए रुकोब कहा जा रही हो बाशा वह दे कोई लड़की ओवरटेक करके जा रही है रुक है यू रुक जा तू दौड़कर भाग मैं बस में भाग के आता हूं रुको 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 रेम मैं नस्दी कुम्हा पकरता हूं हुआ हो अपरी किड्रो रहा हं ठीटूटी इस लड़की के चकर में क्या-क्या तुडवाना पड़ेगा स्कोटी की स्पीड अच्छी है यह ने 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 मैं तो ऐसे ही है हाँ है किसे हो है सब ठीक चल रहा है हाँ सब ठीक चल रहा है आपके एलेक्शन के लिए हमने बहुत सारी अक्टिविटीज प्लान किया आपके साथ डिसकस करनी है कि इक काम करो कल घर प्याना बात करते हैं हाँ ठीक है सडींडेंश का साथ देना मगर आप स्टूडन्स का साथ दे रहे और हमसे सक्ति बरत रहे हैं क्या बात है सार इलेक्शन से पर खड़े गुए है पेंडिंग फीज करने को कहा थाओ काम तक पहुँछ Hoje चल रहा है सार ठीक है सर अगर इतना सा काम आपके बस का नहीं है तो अपने रेटार्मेंट की तो यारी शुरू कीजिए ठीक है सर तेरे दिमाग में क्या चल रहा है ब्रो कॉलिज का टॉलेट बहुत अच्छा होगा हलका होने में बहुत ही मजाएगा अप्लोड डाउनलोड सुपर स्पीड में हो जाएगा अरविन प्रसाद, बाला शमुगम, MBA, Finance, Finance, Marketing, Engineering, Pharmacy, हर कोर्स की समिस्टर फीस पचीस तारीक से पहले चाहिए समझ गए हर स्टूडन्ट की ये सब कब तक चलेगा हम दोनों के लिए पांच हजार रुपे काफी नहीं है सिफ सेविंटी डॉलर्स तो है पांच हजार रुप वोट क्या जान भी देंगे ओहो, pocket money, कभी तुने बड़ा दिल रख के बोला है यह ले बेटा, 100 रुपे ऐश कर, 100 तो क्या 10 भी नहीं दिये, bro, कमर टूट गए है मेरी, बहुत दर्द हो रहा है, इसलिए दर्द भगाने के लिए दारू, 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 दारू के लिए 500 प्ली सुरुपे चाहिए, प्लीस ब्रो, ना मत भूला, आखरी बाते दे, प्लीस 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 बोल के काम निकल बाने के दिन गए, अब जो चाहिए छीन की लेना पड़ता है, अम अने की आखरी नोट है, बस यह बच्ची घए, उरा सॉरी ब्रो, इडियोट, यह सॉरी बुरू अरे अर्ण ज़ू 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 जरू ज़ू कर दो कर दो तू तो चुफीर है, सब तेरी वज़ा से हुआ है, लड़कियों के चक्कर में लाये था ना, अब भुगत, अरे यार, समझ में नहीं आ रहा है, लेफ्ट दुख रहा है, रेट दुख रहा है, अज दो नए स्टुडेंस हमारी इस क्लास को जॉइन करेंगे, वैसे तो ये द पढ़ने की इनके इच्छा के चलते, उनोंने एनराय कोटा में हमारे कॉलेज में एडमिशन लिये, तो यू नीड तो बेरी सिपोर्टिव और फ्रेंड़ी विद इम, ओके? अरे बाहर क्यों खड़े हो, कम इन, कम इन, कम इन, स्थूड्स, भी और इस अर्वेंच, और यह हैं बाराशय मोंगम, और यह हैं बाराशय मोंगम, और थे सेल्फ और कोई भी प्रोब्लम हो, तो मुझे बताना, पहले ही अपसे लिबस में दो हफ्टे पीछे चल रहे हैं तो आपको जलिदी से कबर करना होगा, नेहा? नेहा? यह सर्, यह तो वही है, पैसे वली आपने इनको स्पूला करवा देना और अच्छे से समझा भी देना वो की सर्, बॉइस, जाइए बेठे अर्विन? अरे अर्विन? मिस्टर अर्विन बुला रही है सर ने जो कहा तुमने सुना? नहीं क्या कहा? क्लासस मिस हो गई है न तो तुम मुझे पढ़ाओगी हां लेकिन अभी नहीं क्लासस शुरू होने से पहले एक गंटा और क्लासस खत्म होने के बाद सिर्फ एक गंटा ओके अर्विन अगर कुछ इंपोर्टेंट बताना पड़ा तो तुम्हारा नंबर दे दो क्या चाहिए? तुम्हारा नंबर मुझसे मेरा नंबर मांग रही है यादा मैने क्या का था लाइफ बहुँ छोटी और दुनिया उससे भी छोटी है एक दिन तुम मेरे पास आओगी और खुद मुझसे मेरा नंबर मांगोगी यादा ना देख लिया आज वो दिन आ गया तो ठीक है तुम जा कर किसी और से मदद मांग लो मैं सर से बाग कर लेती हूँ एलो मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूँ कोई नंबर मांगे तो देता हूँ चलो लिख लो जल्दी बोलो 910-097-019 तुम्हारा नाम क्या बताय था निकम्मी नागिन क्या प्रेटी ऐस कुछ तो था इस नेहा नेहा सब मुझे प्यार से अभी कहते है अरे चलोट 8 बच गए किदर जाना है ने बढ़ाई के लिए बुलाय था चल अच्छा तो अब तु ये पूरा कोर्स कंप्लीट करना चाहता है एम्बा करना चाहता है गोल्ड मेडल लेना चाहता है बदी सीटोपी पहना चाहता है वो कोट पहना चाहता है और फोटो खिचवा कर अमेरिका जाना चाहता है डूड I know everything मुझे अच्छी तरह पता है तु क्यो जा रहा है जा तु मेरे सिका पढ़ ले नेहा सॉरी नेहा सॉरी नेहा छे बज़ ऊड़िया था पर टंकी में पानी नहीं चड़ा इसलिए लेट हो गया कल से आद रखना 8 o'clock मतलब शार्प 8 o'clock पहुंचना है नहीं पहुंचे तो सर को बोल दूगी तो क्या कल से उने भी बुलाओगी बहुत ही सड़ा हुआ जोग था तो आज का टॉपिक शुरू करते हैं बेसिकली डिमांड और लास्टिस्टी पर कस्टमर बीहेवियर का बहुत पर्क पड़ता है हम देखते हैं कैसे अब और जोगनाइजेशन क्रियेट अब उसके बाद क्या था हलो मैं जो समझा रही हूं तुम्हें समझ में आ रहा है हां तो बताओ अब तक क्या-क्या समझाया मैंने तुम्हें तुम इंडिया की सामाजिक और आर्थिक समझ्या बारे में बता थी जिसकी वज़ा है ब्लूड्रेस अब ब्लूप्रिंट और वो डिमांड बढ़ती तो सप्लाय घट्टी है जिसकी वज़ा से यहरिंग्स और जीडेपी ब्लाक मनी के वज़ा से गिर गई जिसकी वज़ा से वह एकॉनमी में पावर नहीं रहा जिसकी वज़ा भी ब्लाक मनी ही है इसलिए सरकार के जिमेदारी है कि वह सोचे इन खोटों के बारे में अब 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 गरीबों के बारे में देखो अपना दिबाग जगे पर रखो तुम्हें पढ़ाने का मुझे कोई खास शौक नहीं है सर ने काया इसलिए पढ़ा रही है नेक्स टॉपिक अरे तुम गए क्यों नहीं तुमने कहा था कॉलेज के बाद पढ़ा होगी इसलिए वेट कर रहा था God I'm so sorry मैं तो भूली गई शांती का birthday है ना तो मैं होस्टल चली गई थी अभी तो बहुत ज्यादा लेट हो गया है हम लोग कल सुबर पड़ें प्लीज होके अभी तुम जाओगे कैसे पैदल जाओंगा पैदल जाने वाले हो और क्यों बस इस टाइम से चलती है साड़े चार वाली चली गई अगली जो है वो शायद आठ या साड़े आठ आगी या उससे भी लिट इसलिए पैदल जाओंगा वैसे तुम रहते काऊं यह इस साइड पर लगादो रुख्या अभी पेटा अभी पेटा अभी पेटा बारिश होने वाली थी इसलिए मैंने तुम्हारे कपड़े उतार करती है आप मेरे कितनी हेल्प करती हो थैंक यू वरी मच आओ ना कम यह है मुझे अमीर का घरीब खाना सर ने तो कहा आता तुम यू एस से आयो पर तुम यहां क्यों रहते हो डैड हर एक की लाइफ में डैड हीरो होते हैं लेकिन मेरे लाइफ में एक ही विलन है मेरे डैड पैसों के भूके हैं वो बचपन से लेकर आज तक सिर्व एक ही काम किया घेर सारे पैसे कमाना कभी अपने बेटे के सर पे प्यार से हाथ भी नहीं फेरा यहां तक कि अपने हाथ से प्यार से दो निवाले तक नहीं किला है बाप तो क्या पती का भी फर्स पुरा नहीं किया हर रोज नशे में खर लोटे थे और फिर गुड़ नाइट उस तनाव के माहौल में बस किताबे मेरा साहरा थी यह किताब ना देख ले इसलिए मैं हर वक्त कॉलेज की लाइबरेरी में ही रहता महा पुरुष कहते हैं नेकी कर धरिया में डाल और उस नेकी के धरिया को खरीदने का सपना मेरे डैड ने बना लिया तब ही से मैंने फैसला कर लिया कि मैं डैड की तरह खरीब को नहीं लूटूंगा इन फैक्ट अमेरिका में मैं लड़ा भी बहुत था मेरा मतलब इंसाफ के लड़ा, इसलिए जेल भी जाना पड़ा, और डैड ने पैसे बचाने के लिए जमानत नहीं दी इंकलाब जिन्दाबाद, इंकलाब जिन्दाबाद पैसो का इतना बुरा असर पड़ता देख, मुझे पैसो से नफरत हो गई लेकिन मेरे डैड नहीं बदले, उनका पागलपन और बढ़ता गया, इसलिए मैं वो सब कुछ ठुकरा कर यहां पर आ गया मेरी सोच देखकर, मेरा कजिन भी इंस्पाइर हुआ, उसने का भाई, मुझे भी नहीं चाहिए दौलत, अपने पैरों पर खड़े होंगे, इंडिया जाएंगे, एंबिया करेंगे, एक आम आदमी बनेंगे, क्योंकि आम आदमी ही सुकून से जीता है नो टंकी यह तो बहुत ही इंस्पाइरिंग है, पैरेंस की कोई फाइनाशल मदद लिये बिना तुम अपने पैरों पर खड़े होने की कोशिश कर रहे हो, I really appreciate it थैंक यू, मैं जब अमेरिका से ने आया था, किसी को जानता नहीं था, इसलिए दोस्ती करने के लिए तुम से नंबर मांगा था लकिन तब मझे तुम्हारे बारे में कुछ भी तो नहीं पता था, इसलिए आप तो तुम समझ गए, मेरा इंटेंशन खलत नहीं था, मैं तो बच्पन से लड़कियों की इजद करता हूं और करता रहूंगा I'm really sorry about that No, that's okay Okay then, bye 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 Avi Friends Friends Yes, of course Okay then, bye Bye Bro, ये सब क्या था? America में एक रैश कोर्स किया था, दस मिनिट में लड़की को बातली में अतारने का अमेरिका में? Yeah Aha Suppose आपको कहीं bank से loan लेना है, आप अपने ideas लेकर bank के पास जाते है, loan लेने के लिए, bank आपको loan लेने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि आपके ideas में उसको अपना return दिखता है, लेकिन आपका hidden agenda कुछ और है, आप कुछ और काम के लिए loan लेना चाहते हैं, लेकिन आप अपन notice है, स्वाती, तुम्हें administrative department ने urgently बुलाया है, तो, तुम्हें ये कह रहा था, कि क्योंकि आपकी कोई कमाईत हुई नहीं, तो आप loan की payment कैसे करेंगे, ऐसे में आपके मन में ये ख्याल आ सकता है, क्योंना Michael Malia जैसा बना जाए, सर, ये क्या है स्वाती, तुम्हें अब तक अपनी semester की fees नहीं भरी, सबको कहा गया था कि 25 तारिक तक यहां fees आ जानी चाहिए, अब ना तुम्हें hall टिकेट मिलेगा, ना तुम्हें exam दे पाओगी, अब तुम जा सकते हैं, सर, थोड़ी problem है, आप please मुझे एक हफ़ते का time दे दीजे, अगर problem है, तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, management का order है कि जो fees नहीं देगा, वो exam में नहीं बैठेगा, मेरे साब ने यासे रोक कर और आशू बहा कर कुछ नहीं होगा, management का यही order है, और मेरा काम है management के order को follow कर रहा है, तुम जा सकते हैं, नेक्स टॉपिक है, 5000 रुपीस अकाउंट में आ गए है, अब इसमें क्या होता है, कि हम जब भी कोई लोन लेने जाते हैं, कोई ना कोई चीज भी रखते हैं, इसी को हम security कहते हैं, इसी security पर हमें लोन मिलता है, बैंक हमें लोन ना देने पर यही security जब्त कर लेती है, और इ एक पैक मतलब एक पैक, बचट के बाहर में जाना समझा, एक लाट जाना, एक लाट जाना, एक पैक और सर, नहीं, नहीं, जड़ा जल्दी, कि आए, वन मौर, कम से कम हमने सोचा कि बचट में रहना चाहिए, इसका मतलब हम सुधर रहें, हम सुधर रहें, देश भी सुधर रहा है, सर, देख रहे है पापा, हमारी सोच बदल गई है, हम सुधर भी रहे हैं, इस बात पेक हो जाए, हम केतना सुधर गया है ना सही बोल लेकिन तु नेहा के मामले में नहीं बदल रहे हैं तुझे पांच जार लेरे नहां नहां मैं और बाशा पड़ाई कर रहे हैं क्या ऐसा क्या ठीक है मैं भी आ रहा हूं अरे इतनी रात को क्या अभी थोड़ी पड़ाय कर रहा है यह वो निया की दोस्त है ना स्वाथी वो स्कॉलर उसने फीज नहीं भरी तो कॉलिज ने उसे निकाल दिया आत्मा अत्या करने की खुशिश की चल जली चल तूब भर के ज ठीक है चकरवर्ती वहां पहुंच रहा है उसके हॉस्पिटल का खर्चा हम देंगे उसकी एंबिये की पूरी फीस हम देंगे मगर किसी भी हाल में यह खबर बाहर नहीं आनी चाहिए आगि सब मैं देख लूँगा ठीक है भाई जो हुआ उसे भूल जाओ किसी से कुछ कहने की जरूत नहीं है मेरी बात समझ में आई तुम यहां क्या कर रहे हो हां तुम्हें इससे मतलब हमारी कॉलेज की एक लड़की मुसीबत में है और तुम उससे सपोर्ट करने के बजाए यहां मैनेजमेंट की चापलूसी कर रहे या फिर वो लोग जिन्होंने यहां पर तुम्हें जूटा दिला से देने भेजा है नहां भारगव भाया के बारे में एक शब भी और कहा तो अच्छा नहीं होगा उसके फेके हुए टुकडू और डारू की आदत हो गए तुम्हें इसलिए ऐसा बोल रहे हो तुम्हें क् कि फटी हुई है इसलिए उसने तुम्हें यहां पर भेजा है लेकिन बाकी स्टूडंस का क्या जो फीस नहीं जमा कर सकते उनका क्या करना है वो भाया देख लेंगे स्टूडंट यूनियन ये तै कि मामला यहीं खत्म हो जाए कोई यूनियन इस मामले में अपनी टांग न हमारी बात मान लिया है आँटी पैसा अच्छे अच्छों की बोलती बंद कर देता है पहले पैसे की कीमत सीख फिर आकर मुझे लेक्चर देना अच्छा होगा कि हमारे मैटर में टांग मतला कौन कहां से क्या फर्क पड़ता है पैसा पैसा है सफेद हो या काला अब यह नहरा है हमें पैसे की कीमत बताएगा जो खुद बाप के पैसे पैसे प्याश कर रहा है हम अच्छी तरह पैसों की कीमत जानते है इसलिए सुबह और टेट टूथपेस्ट के साथ कुष्टी लड़ते हैं ताकि उसे ज्यादा से ज्यादा चला सके हम जानते हैं कि पैसों की असली कीमत क्या है तुझे डीटेल में समझाओ कैसे आठ घंटे भूके रहने के बाद सुबह नाच्ते में 20 रुपे की 4 इडली खाकर 2 इडली औ और खाने का अम्मन करता है तो अपने मन को समझाते के भाई रुख जा नई तो पैसे खर्चा हो जाएंगे 12 रुपे की 2 चाय मंगाने से 6 रुपे की 1 चाय मंगा के आदा आदा करके पीते हैं और कहते हैं कि दोस्ती बड़ेगी प्यार बड़ेगा बस टॉप पर धूप में खड़े रेते हैं भले ही सामने खाली शेरिंग आटो हो लेकिन 15 रुपे बचाने के लिए हम बस में ही जाते हैं मेट्रो में 3 रुपे ज्यादा लगते हैं इसलिए हम डबबा बस का इंतिजार करते हैं जिसमें खड़े होने तक की जगा नहीं होती उसमें लटक के जाते हैं फिर कॉलेज बहुचके सुबह पेट काड़ के जो पैसे बचाये थे उससे हम लंच करते हैं और रात को दो सूखी रूठी का कर सो जाते हैं रात में कितनी भी गर्मी लगे चाये पसीना क्यों न छूटने लगे पंखा नहीं चलाते या कि बिशली का बिल बचा सके और पैसे की कीमत बताऊं तूथपेस्ट के 30 रुपए, डिटरजेंट के 40, साब उनके 60 और रिचार्ज के 200 रुपए टोटल करेंगे तो महीने के 5000 रुपए और हर रोस के 23 रुपीज अगर हम जैसे लोग पैसो की असली कीमत नहीं जानते तो क्या तुम जैसे लोग जानते हो भाड़े के टट्टूओं क्या रहे, जादो शाड़ा पंड़ा आता पाई में शर्ट फटी तो 200 रुपए का नुकसान होगा और मैंने तेरी हड्यां तोड़ दी तो तुछे 20,000 का होगा हिसाब लगा ले, तो पैसा बचाओ, चप-चप घर जाओ हमको सिखा रहा है तुआ वरना खामखा बाद बड़ी हो जाएगे, चलो रहे चलो, स्वादी से मिल के आते एक NRI लड़का जो की करोडो की दॉलर चोड़ा है, वो 25 साल का है और अभी नव भारत कॉलेज से MBA कर रहा है उसने अपने आदर्शों से सब का ध्यान अपनी और खीच लिया है अर्विंद अमेरिका से है और बड़ी बिसनस्मन का बेटा है उसने और उसके काजिन ने करोडो की जायदात और सारी सुख सुविधाये छोड़कर अमेरिका से इंडिया आ गए है और एक साधारन सी जिंदगी जी रहे है अर्विंद का कहना है कि वो इंडिया अपने जड़ों से जुड़ने के लिए आए है सारी युवापीडी को अर्विंद और उसके दोस्त से ये सीख लेनी चाहिए कि कम से कम पैसों में भी एक अच्छी और सुख वाली जिंदगी जी जा सकती है सार, वो दोनों आ गए अंदर तुवारी तारीफ चल रही हो, तुम यहां खड़े हो अंदर कम तुम्हारे यहां पढ़ने से हमारे कॉलिज का नाम रौशन हुआ है वे अप्रावड फ्यू थैंकि यू सिर थैंकि यू एक टैलोग बार के इना फेमस हो गया है वह यू है अब्सप ग्रोव है यो है रुको रुको मुझे पाड़ी चाहिए पाड़ी किसलिए जब तुमने हॉस्पिटल में वो सब बोला कि तुम यहां कैसे जी रहे हो तब नेहा ने तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया इसने न्यूस पहलाई मैंने ये बात अपने एक अंकल को बताई जो एडिटर है और उन्होंने इन्यूस में ये आर्टिकल दिया तो उन्होंने राइदा भला आच अच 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 हलो कहिए चकरवरती जी सर एडिटर को फोन लग गया है न्मस्ते एडिटर साब न्मस्ते सर कैसे याद किया है आपके ऑफिस का पार्किंग स्पेस इशू सॉल्व हुआ क्या आपने कह दिया था तो वो काम हो गया जब आपको मदद चाहिए होती है तो दो मिलाते हुए आते हैं पर हमारी बदनामी में कसर नहीं चोड़ते हैं न क्या हो गया सर आप अपना ही अख़वार पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते है एनराई लड़का 83 रुपे प्रती दिन में आराम की जिन्दगी जी रहा है मेरे डाड की 38 रुपे वाली उस बात को तुम लोगों ने इतना उच्छाला कि उसे अब तक जेल रहे हैं हम लोग इस बात को जानते हुए भी 83 रुपे की उस हेड्लाइन के पगल में मेरी फोटो चाप दी वो सर आपके ही कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं वो मेरे कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं मेरे बच्चे नहीं है ऐसी कोई हेडलाइन जो पुरानी बातों को उच्छाले वो दुबारा नहीं छपनी चाहिए ओके ठीक है सर सुसाइड करने वाली लड़की के टाइम भी यही लड़का हॉस्पिटल में आके नाटक कर रहा था हाई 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 क्या मैं लेट हूँ नहीं आच्छली आज मैं ही जल्दी आ गई आज तुमने कुछ अलग महसूस किया नहीं तो तुम शयाद भूले हो मेरा सेलबस कली खात्मा चुका है फिर भी तुम आज मुझे पढ़ाने के लिए आ गई हो तो क्या हुआ पढ़ाने के लिए मुझे ट्रीट नहीं दोगे तुम ट्रीट वाइनॉट बोलो क्या है पीजास है मोमोस है यह यह देख लो कुछ और भी खा सकते जैसे वड़ा पाप वाइशे तो बड़ी-बड़ी है तुम्हारी बजेब में पैसे नहीं है हनो यह एन्यवे वह चलते हैं जा इंडियन बजट से भी काम हो जाएगा कम इस इत लाइक डेट नो जस्ट येस तुम देखना आज मैं तुम्हें मेरी तरह से पूरा शहर गुमागी तो क्यों नहीं गुमूँगा ये खाए वह दो का भीस रूपया फेक है दो इतना सस्ता है पाति विए एक सेकंड एक सकंड गेंग पातिक है बहुत फास चला रही है, कहीं गिरना जाओ, पखड़ ले तो ए अभी अभी, ये ज़रा देखो, ये एग्जामें आ सकता है अगला बचाए अगाउंट्स, तो पहले ये वाला प्रॉप्रम देखे है देखो, उचे गलती हो गई, दो, बचे असादो love you I'm sorry sister, no door sir dating over ya आपल के पैसे नहीं है इसलिए दॉक्तर के पास आये हैं इसे कहते हैं भुरा वक्त हर तीन महिने में ब्लड डोनेट करना चाहिए ताकि ब्लड ताजा रहता है और हम जवान रहते हैं और हम ब्लड के अंदर का अलकॉल भी निकल जाता है वह पते की बात कई बाशा मेरी तारिफ कर रहा है तुम शाम को फ्री हो नहीं मैडम ज़रा थीरे मुझे से डर लगता है तु कितना डेलिकेट है हाई नमस्ते दोक्तर मुझे तेज बुखार है और सास लेने में भी तकलीफ है कोई ऐसी दावा दीजिए मैं जल्दी ठीक हो जाऊ मेरे घुटनों में भी दर्द होता है चलने में भी तकलीफ होती है दर्द के लिए कोई दवाई दे तो बेटा हो कुछ भी हो हमारे लिए आपी डॉक्टर है हम बहुत तकलीफ में हाथ जोलकर आपसे बिंदी करता हूँ आपी लाज कर दीजिए बहुत दर्द होरा कमर में का करें बाई सब अर्य हटना बोला दुए की एंगी में करेंसे तकलीफ यह एंगी प्रेस वाले आगए चक्रवर्थी आगए सर, इधर आओ, फोटो अच्छी घिजना, हाँ सर ले रहा है तुमारी केमिकल फेक्ट्री की वेचे से यहां हम गरीब लोगों की जिंदकिया वर्बाद हो गई, और यहां रक्ततान का ढूंग कर रहे हो अब एक वहां से लो, देखना, तुम्हें गरीबों की हाय लगेगी, इस बार तुम्हें कोई भी वोट नहीं देगा दोनों बाप बेटे, हमारी जान के दुश्मेट बन कए हो तुमने हम मुझारीबों की जिंदकी बर्बाद की है, एक दित तुम्हारी जिंदकी भी बर्बाद हो जाएगी, देखना तुम्हारा कभी भला नहीं होगा चक्रवर्ती, पोटोस अच्छी है, आँ अच्छी है सर, इस सहरीली फैक्टरी को बंद करो अरे बाप अरे बाप अरे यह सु क्या था यार पता नहीं मीडिया कवरेज कैसी थी चकरवर्ती, अच्छी थी सर, यहां जो कुछ हुआ प्रेस में नहीं आना चाहिए, आँ नहीं आएगा, सोशल मीडिया में या अखबार में, मेरे ब्लड डोनेशन के अलावा कुछ नहीं छपना चाहिए, हाँ ठीके सर, ब्यान रखना, ओके सर, अरे बाश्या, पुझे भूख लेगी है, घर में कुछ खाने को है, कुछ भी नहीं है घर में, कुछ भी नहीं है कुछ वाल रखने है, ख़या, भईया, आपखाना खाना, मैप की रहा देख रही थी अपने बाट टाइम से कुछ खाया नहीं है इसलिए मैं आपके लिए यह लाई वाव तुम यह लेकर रही है थांक्यू चाद बाशा भाईय को जगाते है कि अपने लिए खाना लाई है थांक्यू हाट अटेक के बाद हमारे चैनल पर जो दाग लगे थे इस इंटेव्यू से सब धुल जाएंगे क्यामरा रेकॉर्डिंग मोड पर रखना और ध्यान रखना की रूम मस्त दिखें और उससे ज्यादा मस्त मैं दिखू समझ रहे हैं क्या बोल रहा हूं अबे कहां गया यह सर लोई एंगल से शूट करता हूं लंबे दिखेंगे अब ज्यादा स्टीवें स्पीलबर मत बन जो मैं कह रहा हूं बस वही कर समझाना यह जल्दी आना आ रहा हूं सर अब पहुंच गया है देकॉर्डिंग का बटन दबा अने जैसा कि आप देख सकते है किशोर इनके दर्वाजे पर तक कुंडी भी नहीं लगी हुई है कह रहे है कि कोई भी आपर आ सकता है यहां पर आकर रह सकता है उसके उपर इनको चोरी का डर ही नहीं है क्योंकि एक आम जीवन बिता रहे हैं इन बेचारों को देखकर ऐसा लग अब आपको चोटे मुणे चैनल में आएंगे तो आपको कोई नहीं देखेगा पर अगर मेरे चैनल थरड़ाए में तो आपको पूरा देश देखेगा सर कीमती चीजों को छोड़कर सुकसुविधाओं को मोड़कर मौजमस्ती को तोड़कर जुग्गी बस्ती में गोड़कर इसके राइटर को मारकर उस्ती लश को दबाकर उसके उपर गोभी उगाकर उसकी सबजी बनाएंगे अरे बकलोल या ठीकल है कि राइम की दुकान करा बताएंगे कौन ही अत्याक का देवता कुछ डीटेल तो दिया आईन्हीं क्या पड़कर में तो थालु लग रहा है देखके तो नहीं लग रहा कि इसने सब कुछ त्याग दिया है उल्टा लग रहा है कि इसी को त्याग दिया है ऐसे चिल्गोजे को हम सेलिब्रीटी नहीं बना सकते, मच्छर से शकलेश की वो भी डिंगु वाली, जिस दिन ये मच्छर मेरे शो पे आया ना, सारी वैक्सिन अंदर घुसेर दूँगा, सर हमें TRP कैसे आएगी इस बेकार, बेजार, बे तुकी और बकवास न्यूस दिखा कर कैसे, सर जल्दी से न्यूस पढ़ साल के उम्र में, NRI अवी और बाशा गांधी जी के बता हुए रास्तो पर चल रहे हैं, क्या हो गया, आम जीवन की बात कर रहे हैं, इसने तो महंगे गौगल पैने हुए, जन्ता को बात अजम नहीं हो की, सर, सर, ये चश्मा उतार दीजे, सर, आपको गरीब दिखना है, स और स्पिल्बग, कैमरा रेड़ी है ना? रेड़ी नहीं है, रेड़ी है, ओके, महँगा इतनी बढ़ गही है कि बैंक से लोन लेके भी, प्लानिंग का इप प्लानिंग से ही, पोपिलेशन कंट्रोल कर सकते हैं, हमारी प्लानिंग कमिशन और फाइनांस मिनिस्टर नागें जी कभी ये कहना है कि एक आम आदमी 38 रुपे में एक दिन का खर्चा चला सकता है आपको इस बारे में क्या कहना है 38 रुपीज? बलकि मैं तो कहता हूँ कि 83 रुपीज में भी मुश्किल है 38 रुपे में एक दिन का गुजारा नहीं हो सकता अगर सरकार आम आदमी के जीवन को एक मजाग समझ रही है तो ये सहन नहीं किया जाएगा और उसके खिलाफ प्रोटेस्ट किया जाएगा अवी और बाशा की हिम्मद की दाथ देनी पड़ेगी पबलिक भी इनके साथ है ये देखिए पबलिक तालियों से इनका समर्थन भी कर रही है शेह सुबह शाम बस मीडिया ही पीछे पड़ी रहती है मेरे तो आज हमारे शोव पे आए हैं मिस्टर अवी और उनके दोस्त मिस्टर बाशा तो जानते हैं कि NRI अर्विंद और बाशा टेलिविजन के सेंसेशन बन चुके हैं उनके कई वीडियो ज़ वारिल हो चुके हैं खासतोर पर वो वीडियो जहां पर वो अपनी जिन्दे की साधरन तोर पर जी रहे हैं उनके ये विडियोस बहुत पॉपिलर हो रहे हैं कमाल हो गया मैं आपका बटो रहा है क्या भाइन हो मैंने तुमसे पहले नादे ना हाई हाई अर्विंद के फोनों दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं खासकर लड़कियों मेंका बहुत ग्रेज है अभी और बाशा एनराय होने के बावजूद सिटी बस में ही ट्राविल करते हैं जिससे हमारी नई पीडी को एक सीख लेनी चाहिए पापा बाइक खरीट के दो ना जरा इस लड़के से कुछ सीख इतना पैसे वाला होकर भी बस में चलता है मेरे पास तो फुटी कॉड़ी भी नहीं है और तरे को बाइक चाहिए तल जा यहां से इसके वज़े से बाइक क्या साइकल भी नहीं मिलेगी उसने अपनी जायदाद और दौलत को टोकर मार दी और वो यहां एक आम आदमी की तरह अपना जीवन विता रहा है और इसी वज़े से अर्विन सभी लोगों में बहुत मशूर हो गया है प्रशहर को जो अवर्णिंग थिए थीज जाना की सवस्प्राइण की इस तरह को इंटर्वियो तुम भी स्टार बन जाऊगे भीघारी रहों के तुम यह बड़े-ड़े तीस मार खाका तीस रह जाता और मार खाके जाते हैं जब मेरे सवालों के तीर चलेंगा ना बेटा, तो आँखे गिली, पैंट पीडी और दुनिया नीली हो जाएगी तेरी? कॉफी कि दर है? चलो, शुरू करते हैं, अबे क्या कर रहा है? इदर कॉफी विद किशोर लिखा ना, किशोर तो है, लेकिन कॉफी नहीं है, बैटा, तेरी कॉमिक टामिंग इतनी खराब है, कि अगली फिल्म में कास्टिंग ही नहीं होगी, चलिए सर, शूरू किया जाए, कॉफी विद किशोर में आपका स्वागत है, ऐसा शूर जो सेलिब्रिटीज की मन की भावनाओं की चान भीन करता है अपनी फ़ड़ाई से, आज के हमारे गेस्ट है कैसे नौजवान, जिनके जीने के तरीके ने रात और रात, ओवरनाइट सेलिब्रिटी स्टेटिस दिला तो फिर तुम ये बताओ कि तुम्हें अपनी सारी दॉलत छोड़ कर यहां आने की क्या सूजी जो पिछले 25 सालों में नहीं सूजी, I want an answer sir, देश सुन रहा है, बताईए sir, बताईए, you are live, Baba, Baba, क्या आपका मतलब है Sanju Baba, ने, Baba, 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 एक दिन सपने माहा है, और मुझ से कहा देखो, अर्विन, ये गाड़ी, दॉलत, सुक्स विधाए, ये सब माया है, उन्होंने समझाया, एक डॉलर, एक डॉलर भी अपने साथ नहीं ले जा पाओगे उपर, so, मुझे हैसास हुआ कि, असली खुशी दूसरों के लिए जीने महीं है, आम आदनी को underestimate नहीं करना चा चलो, बताओ, बताओ, क्या बोल रहता है, वो, अमेरिका बैंक नहीं है, जूड, बैंक अमेरिका है, इसके कहने का बतलब है कि हम पैसो को वहाँ पर जाके, फिक्स देपोजिट कर देंगे, और उससे जो इंट्रस मिलेगा, वो खरीबों में बाट देंगे, ये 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 हम पैसे बचाने के लिए, फ्लोट वाली शार्क में हवा भरके उस पे तैलते हुआ हैं, अगर ट्रेन से आते हैं, प्लेन से आते हैं, तो कितना खर्चा होता है, हम तो सोच रहते हैं कि रेडी पर आएं पर इसके बस खारी नहीं है, गोगली तो फ्लॉप कर गई, लगता ह अब बाउंसर मारना हूं सा, ये फ्लोट वाली शार्क ऐसे खरी दी, सार अमेरिका में भी रस्ते केची सफ्ते में मिलती हैं, सब जानते हैं, वहां पे कोई रेकडी वाला नहीं बैठता है, अच्छा ये बताओ, तुमें ये भी मेले से मिलाता है, सार आप ऐसे पहले इंस जो खरीबों की मदद करने से हमें रोक रहे हैं, ये गनत है, आप कभी मेले में गये नहीं, इसलिए मन भी मेला हो गया है, अबे तुझे मेले थाले में बिठा के पूरे मेले में घुवांबा, सुसु करके आता हूं, फिर बताता हूं तुझे, तुम्हारा भी अच्छा व डीटिए माझे चिह…स बाए अटाते हैं, जुछ。 मैं बात ब्रेकों के तुम्हार आमले पूरमत करता हूं, है तुम्हारा है। झाले नोर्चाहए। कूरूरूरूरूर्यून्सूरा सब्सूरिफ शुगा हो जिए आईुग से टालता हूं हरूं का साले इसलिकार निवस इस चैनल यूथ आइकन कॉंटेस्स करवाता है और इस साल उस लिस्ट में तुम्हारा नाम भी शामिल है अवी येस जीतने वाले को पाँच लाख रुपए मिलेंगे पाँच लाख हलो हलो अवी हाँ हाँ पैसा तो हाथ की मेल है जीतने के जजबा होना चाहिए जीतूंगा वही ये बताओ ये चैनल का नाम क्या है हम यूथ आइकन कॉंटेस्स की डिटेल्स जानने के लिए हैं उसका सिलेक्शिन कैसा होता है क्राइटेरिया क्या होगा समस वोटिंग शुरू हो चुकी है जैसे ही कांटेस्ट खत्म होगा हम विजेता का चुनाओ वोट्स के आधार पर करेंगे सर अगर जीत गए तो पांच लाख रुपे दोगे ना बिल्कुल देगे लेकिन आप पैसे के बारे में क्यों पूछ रहे हैं हम अपने महले के कुछ बुजर्गों को काशी आत्रा पर भेजना चाहते हैं यह पैसा मिलेगा तो उसी के लिए इस्तमाल करेंगे काफी अच्छा विचार है कॉंपिटिशन बहुत ही टफ है अभी तक मिले पोल के आधार पर पहले नंबर पर है भारगव दूसरे नंबर पर है वैशनवी और तीसरे नंबर पर तुम हो डूड यह कॉंटरस जीतना बहुत ज़रूरी है इसी पैसे से हम अमेरिक आ जा सकते हैं परफेक्ट एई डाड का कॉल है हाँ बात कर हेलो डाड क्यों बेटा अटेंडन्स ठीक चल रही है न पढ़ाई ठीक तर से कर रहे है या फिर आवारा करती हो रही है दिल लगा के पढ़ाई करो नहीं तो पांच हजार रुपे भेजना बंद कर दूँगा अपने वैसे अपने पास रखिया नहीं चाहिए मैं आफ़े भर में यूएस वापिस आजाऊँगा सी यू सून डैड बाई बारगव कोटेशवर जी तुमसे बात करना चाहते हैं कोटेशवर जी ये लीजे हलो बारगव हाँ नमस्ते सर अभी मैंने तुम्हारा अखबार में नाम देखा क्या तुम भी वो यूथ आइकन कॉंटेस्ट में नमीनी हो वो मैं ही हूँ अब तुम सही ट्रैक पर हो ये बहुत ही खास अवाउड है एक बार तुम इसे जीत जाओ तो हम उन लोगों का मूबन कर पाएंगे जो तुम्हारे तजूर्बे पर सवाल उठाते हैं आप देखना सर ये आवाड मैं ही जीतूंगा दो प्लेट इटली पचास रुपए कितना पैसे है एक प्लेटी देना प्लेटी देना प्लेटी पास रुपए छुट्टा नहीं है शेयर करके खेंगे हाँ आपको भी देता हूँ एक रोको यही रोको सर सर क्या कि सब्सक्राइब आप लोगों के साथ घुल मिल रहे हैं लीजे सर सर सिर्फ इतना ही नी वो यहां के रोड साइट ठेले पे लोगों के साथ खाना भी खा रहे हैं और यहां पर वो उनके एक शेत्र नेता जी नगर के लोगों के समस्याओं के बारे में जानकारी लेने और चर्चा करने आए हैं हमें पता है कि भारगफ यूत आइकन कॉंटेस्ट में पहले नंबर पर चल रहे हैं और जैसे जैसे चुनाव नस्दीक आ रहे हैं इस टूर का महत्व बढ़ गया है पानी देजी ब्रो हम किसमत से पॉपिलर तो हो गए पर आगए से नहीं चलेगा हमें कुछ प्लाइन करके स्ट्राटेजी बनानी होगी लोगों और मीडिया की नेजरों में आना होगा हमें कुछ ऐसा धमाकेदार करना होगा ताकि ज्यादा वोट्स हमें मिलें आज से ये क आज की पहली ख़बर है अर्विन की पॉपिलारिटी दिन बा दिन बढ़ती जा रही है सब्सक्राइब में और में आज था से बाड्यादी जालू ऑ मार्टोर्स जल्दी जल्दी आजाएये यह नीजी माम हाई दैन यह अभी यह बाशह अश्रा दिशे मजद किया नि बस ऐसे ही आप्योर्स हो गया कि हुआ अभी बचा सकते हो बेटा मैं बचा हूगा बेटा तुम तो जानते ही हो केमिकल फैक्टरी का सारा कश्रा नदी में डाला जा रहा है वो पानी पीने से हमारे बच्चों के गुर्दे खराब हो रहे और साथ ही हम सब के तबियत भी खराब होने लगी हम कई सालों से कह रहे हैं अब तुम ही हमारी कुछ मदद करो और मैं क्या कर सकता हूं तुम ही कर सकते हो बेटा कल की भूख हरताल में अगर तुम हमारा साथ दो हमें यकीन है इस हरताल में काम्याबी जरूर मिलेगी फिर सरकार को हमारी बात मानने ही पड़ेगी ना हम यह रह सकते हैं और ना ही यह छोड़ सकते हैं हम बहुत उमीद से आए हैं बेटा ठीक है वो बात यह कि हम दो तिन दिन अपने कॉलिज की प्रोग्राम में बिजी हैं तो हम आँ नहीं सकते सॉरी मेरे बेटे यह बूढ़ा तुम्हारी मिन्नत करता है तुम सरूर आना तुम हमारी आप जरूर आना भाईया भाईया आपको मदद के लिए आना ही होगा यह लीजे प्लीज केमिकल फेक्ट्री बंद करो जो सरकार हमारी बात को नहीं सुनती केमिकल फेक्ट्री इस सरकार की ताना शाही नहीं चलेगी केमिकल फेक्ट्री हमारी मांगे पूरी करो केमिकल फेक्ट्री हमारी मांगे पूरी करो केमिकल फेक्ट्री इस सरकार की ताना शाही नहीं चलेग chemical factory बंद करो जो सरकार हमारी नहीं जुनती वो सरकार में कम्मी है chemical factory बंद करो जो सरकार जंता की नहीं वो किसी की नहीं सर, बोलो, मैं यहां फैक्ट्री के पास हूँ, कई सारे लोग हर्टाल कर रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है क्या करूँ, ये ड्रामा पहली बार तो हो नहीं रहा, हर बार की तरह भीड को तितर बितर कर दो, कर देता सर, हर्टाल में आयोए लोगों की तादाद बहुत रहे हैं, चुड़े रहे हैं अर्विन भैया, अर्विन भैया, अर्विन भैया, अर्विन भैया, ये चामिकल बच्ट्री बच करो। देख, ऐसा करने से वोट तो ज्यादा मिलेंगी, साथ ही अपने मौले वाले भी खुश हो जाएंगे, तो चलाएं बंद करो,अरविन करो आप हड़ बैठे हुए हो तो क्या आप गरीब लूगों का समर्थन करते हो इसके लिए कोई ठोस वज़ें चाहिए बेज रहा हूं यह बेज रहा है यह बंद बिला रहा है यह बंद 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 आप रहा है नहीं चलेगी बंद करो बंद करो आओ चलो रुख जो शांत हो जो क्योरे बस्ती वालों का नेता बन रहा है मीडिया फूटेज के रहा है तुम्हें आदे घंटे का टाइम दे रहा हूं टेंटु खाड़ो और निकलो यहां से सबको अठाव यहां से जल्दी करो एलो सर पोलिस की पर्मिशन तुम ले चुके हैं फिर जाने को क्यों कह रहे हैं कितनी रिश्वद ले तुम्हें तेरी हिम्मत कैसे हुए मुस्स्यासी बात करने के लिए चलाट यहां यहां कानूनी है आप हाथ नहीं उठाज़ें कितनी का बातकर नहीं पासके जब व debit़ ऑरो यहां फिए थर र्रेवर्ड़ को जालो पासके बातकर बातकर Department प्रोटे अग्चिन मात वानो बढ़ो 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 बत्षमारों। अख। अजय अबी दाना जी। दाना धानी। अपी सुझ कियों अगानी। जानी अबी भही जा पहां जब पहां कि पाल कि पता है। वां कि पाल कि ती हां इचा हा इस हा फ्हां अिर हां केमिकल फैक्ट्री के बाहर धर्ना दे रहे बस्ती के लोगों पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया है जिससे हर्ताल में अफरा तफरी मज़ गई है अवी अवी और बाश्शापर हुए हमले और गिरफतारी से जुगी बस्ती के लोगों में बहुत आकरोश है गिरफतारी के बाद यूद आइकन कॉंटेस्ट में अर्विन के वोटों की गिंती बढ़ती जा रही है कॉंटेस्ट में तीसरे स्थान पर चल रहे अर्विन अब वैशनवी को पीछे छोड़कर दूसरे स्थान पर आ गए है पैदा हुआ एक रईस के घर में लेकिन एक आम आदमी की तरह जी रहा है वो पैदा हुआ अमेरिका में लेकिन अपनी जड़ों को ढूड़ने के लिए इंडिया आ गया उसके दिल में समाज और उसके आसपास की समस्याओं के प्रति सहनुभूती ही उसके लिए मुसीबत बन गई और उसके गिरिफतारी का कारण भी उनका नाम है अर्विन प्रसाद सर इस गिरिफतारी के बाद वो अर्विन बहुत ही पॉपुलर हो गया है इसी तरह अगर पॉपुलरिटी बढ़ती रही तो कॉंटेंस भी जीत जाएगा हमें हारने के बाद भी जीतना आना चाहिए यही राजनीती है खल्ती हो गई यार सोचानी था ऐसा सब होगा पता नहीं बस्ती वाले भी पिचारे किस हाल में होंगे बगवास बनकर ओवी हम सिर्फ यूथ आईकन कॉंटेस जीतने के लिए वहां गये थे यह सब करने से कोई अवार्ड नहीं मिलने वाला हम कोई महात्मा नहीं बनने वाले सिर्फ तेरी वज़े से मैं यूएस की जिल से इंडिया की जिल में आया हूँ इस प्लान में तू भी शामिल था ना तो सारा दोश मुझ पर क्यों डाल रहा है एक काम करते हैं तू बता आगी क्या करना भई करेंगे तो मिस्टर यूथ आईकॉन अडवांस में कंग्राजिलेशन्स वो जो यूथ आईकॉन कॉंपटिशन है वो तुम्ही जीतने वाले हो अंदर से इंफरमेशन निकाले है कल तक अनाउंस हो जाएगा कल इवेंट होने के बाद मैं तुम्हें अपने पैसों से बिजनेस क्लास में अमेरिका विजवाऊंगा ओ थैंक यू लेकिन एक महीने के बाद इस एक महीने में तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं करना मेरे election campaign में तुम लोगों को मेरे बारे में आच्छा बोलना है सिर्फ इतना ही नहीं कल youth icon के event में stage पर तुम्हें कहना होगा कि मैं तुमारी inspiration हूँ जैसा मैंने कहा है वैसा करोगे तभी अमेरिका जाने दूँगा और ना क्या तो उसका भी जुगाड़ है मेरे पास यूएस में तुम्हेरे arrest के fire copy यहां के hotel का बिल ना भर पाने की वजह से तुम लोगों के passport जब्द हो गए है यह सबूत है कि तुम लोगों ने न क्ली नोट एक्सचेंज करने की कोशिश की जब यह सब पब्लिक को दिखाऊंगा ना तो वही पब्लिक जो तालियां बजा रही थी चपल फैंक के मारेगी मैं जानता हूँ तुम तो मेरी बात मान लोगे लेकि तुम थोड़े चालूँ मानेगा सर यह भी मानेगा यह पाशा हमारे पास और कोई चाहरा नहीं है सो तील यूथ आइकन कॉंटेस्ट के विनर को अनौंस करने के लिए हर साल की तरह स्टेज सच चुका है हम आपको दिखा रहे हैं अवार्ड शो का लाइफ कवरेज अब समय है साक्षी टीवी यूथ आइकन ऑफ दे एयर आवार्ड के विजेता की घोशना करने का और विजेता है मिस्टर अर्विन प्रसाद जिसने कभी हमारी जिंदगी में रोश्री नहीं की क्यों उसके आगे दिय जला रही हो इस दिये को जलाने से ही तो उजाला होने वाला है अच्छा है और अब साक्षी ग्रूप के सी एओ फेट करेंगे यूथ आइकन ऑफ दे इयर आवार्ड मिस्टर अर्विन प्रसाद को अर्विन प्रसाद यूथ आइकन ये सुनते जोश आजाता है अमेरिका का लड़का इंडिया आखर एक आम आदमी की तरह रहने लगता है एक एक रुपिया बचाता है 83 रुपीज में अपना दिन का खर्चा सिलाते हैं इसलिए आप लोगों ने मुझे आवार्ड भी दिया लेकिन मेरे हिसाब से इस अवार्ड का असली हगदार मिस्टर भार्गव अरे पखला रहा है क्या बोल रहा है क्या होगा पता है क्यों क्योंकि इस यूद कॉंटेस्ट में मैंने उने ही वोट दिया है मेस्टर भार्गव दुबाई में अपने करोणों का कारोबार छोड़कर यहां पर आम आदमी के तरह जी रहे हैं हमारे लिए यह कोई मामली बात नहीं वो कोई पॉलिटिश्यून नहीं है बलकि एक आइकन है जब तक भार्गव जैसे नेता रहेंगे तब तक मुझ जैसे कई लोग यूद आइकन बनेंगे इससे अचानक क्या हो गए मुझे भी नहीं समझा रहे जर जर ढो, जर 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 जर, जर जरुCuैजन लिए य चैसे इस सब्रेब którą पातना लिए जया, लिए ज seasonsて यिए जर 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 जने लिए जरच़े जर जर, सब्सप़े और, ज जर जर, जर्स सम्झyaMs जर लिए जर जर, जर सॉरी भारगा, मैं और जूट नहीं बोल सकता है सॉरी, आप सब सोच रहोंगे कि अर्विन स्टेज पर क्या बोल रहा है थोड़ी देर पहले मैंने जो कुछ बोला, वो मैंने दिल से बिलकुल नहीं कहा है वो सब मुझसे सबरदस्ती बुलो आया गया है, और ये सब बुलो आया है भारगवने ये क्या बोकॉस कर रहा है, इसे रोको कोई आप सब लोगों से मैंने एक और बार चुपा के रखी आप सब सोच रहे हैं कि मैं अपना एशो आराम छोड़ कर यहां आम जिन्दकी जीने आया हूँ, पर ऐसा कुछ नहीं है मेरे डैट चाते थे कि मैं सुधरू, इसने सजा देने के लिए मुझे यहां इंडिया भेजा जिस दिन से यहां आया हूँ, वापिस जाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर यहां पर रुकने की मैंने एक बार भी नहीं सुची और यही वो सच है जो मैं छुपाता आया हूँ भारगव को जैसे ही मेरी ये ससली सच्चाई का पता चला तो उसने का स्टेज पे जाके उसकी तारीफ करूँ और आने वाल इलेक्शिन कैंपेंग में उसका साथ दू कोई कुछ करो, कोई रोको उसे, चैनल में फोन करो, जल्दी करो, रोको उसे, जल्दी उसने लालच दिया, कि अगर मैंने वही किया जो वो चाहता है तो वो मुझे अमेरिका भीजेगा, वरना वो आप सब के सामने मेरा पर्दा फाश कर देगा मैंने जितने जूट कह उससे, मैं किसी कभी नुकसान करना नहीं चाहता था लेकिन जो भारगा हुने का, अगर मैं वो सब कह देता न, तो वो आप सब के साथ धोका होता ना मैं अब और जूट बोलना चाहता हूँ, ना दोका देना चाहता हूँ इस फरेव की जीट से तो बहतर है, मैं हार के अपनों का वफादार बन जाओ आप सही ते डैड, इंडिया भेज कर आपने बहुत अच्छा किया मैं यह नहीं जानता कि मैंने कॉलिज से क्या क्या सीखा, और इंडिया की लोगों से मैंने बहुत कुछ सीखा हजार डॉलर खर्च करने से पहले एक बार नहीं सोचा, लेकिन इंडिया में मैंने एक रुपया, एक रुपया खरचने से पहले भी हजार बार सोचा मुझे पैसो की कीमत पता चल गई पहले अगर खाना अच्छा नहीं लगता या फिर लेट आता था तो मैं उस उठा के फिक देता और याने के बाद कई रातों को पानी पी कर पेट भरा है मैंने तब पता चला भूग क्या होती है कभी एक टी शिर्ट मैंने एक बार से ज्यादा नहीं पेहनी लेकिन अब जब एक ही कपड़ा बार बार धोकर पेहनता हूना तो उसके साथ एक लगाओ सा मैसूस होने लगता है चीजों की कीमत सबज में आई जब मैं अमेरिका में था तब मैं भी एक अमेरिकन की तरह सोचता रहता था कि मैं कैसा दिखता हूँ, क्या करता हूँ, कैसे खुश रह सकता हूँ क्योंकि that's the American life और इंडिया आके मैं किसी का भाई बना, किसी का पोता बना, किसी का जिकरी दोस बना, किसी का हमदर्द बना, बहुत सारे नाम मिले मुझे. और मैं उनमें इतना खो गया, कि यही भूल गया कि मैं कौन हूँ, और दूसरों की खुशी के लिए जीने लगा. बिडू, तु अप उनका दोस्त नहीं है, तु अप उनका भाई है, भाई, लव्यों मेरे भाई. मैं उनका कोई भी नहीं लगता हूँ, फिर भी उन्होंने मुझे अपना समझा. तब मैंने सीखा, अगर खोशिया चाहिए, तो वो पैसे या सुविधाओं से नहीं रिष्टों से मिलेगी. ज्यादा पैसो की लालच ने हमें धोका दिया. जब शौरच चाहिए थो तो हमने धोका दिया. मैंने सुवार्थी होकर यूद कॉंटेस में ज्यादा वोट पाने के लिए बस्ती वालों की हरताल कसारा लिया. लेकिन मेरा सर तब शर्म से जोका जब उन्होंने मेरे लिए अपनी जान दाओं पे लगा दी. मैं आप सब के लिए तो कुछ नहीं कर पाया लेकिन आप सब लोगों ने तो मेरी सिंतिकी ही बदल दी. मैं आप सब का अहसान मंद हूँ और आप सब से जूट बोलने के लिए माफी चाता हूँ. I'm sorry. बस एक रिक्वेस्ट है आप सब से. उस केमिकल फैक्टरी की वज़ा से निताजी नगर के लोग तकलीफ में हैं. इसलिए निताजी नगर के निवासियों की तरफ से मैं सरकार से विंति करता हूँ कि उस फैक्टरी बंद करवा दे. जागो, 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 नेरा! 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 वह क्या बात है कि… अभ एन्व युवा नेता भारगव के विवाद की गूंच अज विधान सभा में सुदने मिली विपक्ष ने इस मामले को लेकर सरकार की कड़ी आलुशना की और साथ ही साथ सरकार को आम जंता का गुस्सा भी जेलना पड़ रहा है इसलिए सत्ता पक्ष गहरे दबाव में है इस सर्विंद को तो मैं जिंदा नहीं रहने दूगा तुमने अपने राजनीती जीवन को शुरू होने से पहले यंद कर दिया इतनी अकड़ किस बात की है अगर तुम्हें जीवन में सफल होना है तो बढ़ों की बातों पे आमल करना सीखो जाओ अब पार्टी का अध्यक्ष होने के नाते मुझे ये कहते हुए बहुत ही शर्म महसूस हो रही है कि मेरी पार्टी में भारगाउ जैसा एक बुरा आदमी है मैं उसे अभी और इसी वक्त पार्टी से निसकाशित करता हूँ अगर हम पब्लिक को सपोर्ट करेंगे तबी तो पब्लिक भी हमको सपोर्ट करेंगी मैं ये भी घोशना करता हूँ कि सरकार क्यामिकल फैक्ट्री को बंद करेंगी और मैनेजमेंट पर कानूनी कारवाई भी करेंगी तो बच्चो आपके पिता की दन खुए 10,000 रुपे उसमें से पास टका उन्होंने तुम्हें जेब खर्ची दे तो तुम्हारी जेब खर्ची कितनी हुई उससे बहुत कम जो तुम्हारे डाड ने तुम्हें दी थी डाड मैं चाहता था तुम सुधर जाओ पर तुम तो सुधर भी गए सवर भी गए चलो बेटा अब वापस चलते हैं वापस जाने का मन नहीं है डाड अवी मैंने तुम्हें पैसे की किमत समझने के लिए बेजा था और वो तुम समझ चुके हो अब चलो दो साल में टेगरी मिल जाएगी उसके बाद लौटाऊंगा तुम्हारी मॉम से क्या कहूं कहना उनके लिए बहु ढूंट लिया और उसे साथ लेकर आऊंगा कौनसी वो लड़की है क्या नेहा मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था इसलिए मेरे मुझे जूट पर जूट निकलता गया मुझे प्लीज माफ कर दो मैं आज भी वैसा शरीफ लडगा हूं बिल्कुल भी ठर्की या लफंगा नहीं हूं बल्कि पहले सो और भी स्याधा बन कया हूं बता है मज़े पर अंकल जैसे दारू पीकर आंटी को मारते पीते थे ना वैसे अगर तुम मुझे कभी मारोंगे पीटोगे नहीं तब पूरा विश्वास करूंगी क्या कहां अंटी को मारते अरे मैं तो दारू पीता ही नहीं डाइड वो बबात ही ऐसा कि मैं यह मैं क्या सुन रहा हूं वो डाड लड़की के समने हीरो बनने के लिए डाड को विलन बना दिया हम रहे मैं नहाने क्या गया यहां तो पूरा गाउं बस गया अंकल मुझे इसकी एक पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए दीजिए वो क्यों हर बात में क्या यह क्यूं वो क्यूं वैसे भी इसको डिगरी मिलने के बाद यू सने वाला है ने तो इसके लिए बनवा लेता हूं आधार कार्ड रेशन कार्ड पैन कार्ड़ सब में इधर काई डालना पड़ेगा ना यूँकि यह तो इधर ही सेटल होना चाहता है अब विन ने सच बता दिया कि वो यूथ आइकन बनने के लाइक नहीं है. क्यों ने रंजन, देखा तुमने? मैंने पहले ही कहा था कि वो एक नंबर का छीलावा आलू, चिलगोजा है, चिर्कुट है. तो माने नहीं. एक अंदर की खबर है, उसने अपनी कॉलेश की लड़की को पटाया है, और अब दोनों हाथों में हाथ डालकर मस्त घूम रहे हैं. अइसा गया, सेटिंग हो गई? यह कभी नहीं सुधरने वाले है, अरे सर, अपने को क्या मतलब है, वो लड़की बटाया है, लड़की घुमाया है, वो 400, 200, 800, 400, अपने को क्या फ़क पड़ता है, आप अपना काम करो ना सर, बाकी दुनिया आ गई तेल लेने, रिकॉर्डिंग चौलू करें सर, एक बात स झ 때 अपने लेमर है, भी बात सर, एकना करें सा तेला, गट canons, मना करें सा रे हैं, वो लेमर्वाया है, वो लग़की दाने को क्या है, वो लिए मैं पूलू आदाना ना सर, जो ले भी हैं, वो लेॉत वो लेमर्वाया है, वो ले क्रोबसे सर, अपनूमाया है, आपना ओ Kell ön